नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग UPSC और स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए आपकी ये सभी क्लासें ली जा रही हैं। और आप देखेंगे जब स्टेट PCS की बात होती है तो उसमें आप देखते हैं कि UPSC की तर्ज पर सभी राज्य आपने देखा होगा कि अपने यहाँ PCS का पेपर करवाते हैं तो वो भी शामिल हो जाते हैं। फिर चाहे उसमें बिहार PCS हो या छत्तीसगढ़ PCS हो, राजस्थान PCS हो, महाराष्ट्र PCS हो, उत्तराखंड पीएस psc हो, या फिर mppsc मध्य प्रदेश PCS की बात कर रहा हूँ या उत्तर प्रदेश PCS की बात कर रहा हूँ। और आप देखेंगे कि जो प्रीलिम्स का सिलेबस है ना, वो पूरा कवर करवाया जाएगा। अभी तक आपने देखा होगा हम लोग प्राचीन भारत के इतिहास पर बात कर चुके हैं, हम लोगों ने मध्यकालीन भारत का भी इतिहास कवर कर लिया है और विस्तार से हम लोगों ने सभी क्लासों को कवर किया हुआ है। अब हम लोग मध्यकालीन भारत के बारे में बात कर रहे हैं और आपने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने जो यूरोपीय कंपनियां थीं उनका जो भारत में आगमन हुआ है उस पर विस्तार से बात की हुई थी। और अगर आप लोगों ने पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखे होंगे अपने एग्जाम की, फिर आप लोग चाहे वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर आप देखिए कि आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो आपकी परीक्षाओं में इतिहास से क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते हैं। क्या करे जाते हैं? पूछे जाते हैं। और इसके लिए एक आपकी प्लेलिस्ट सूची सेपरेट बना दी गई है, इसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से, और इसी में आपकी सभी क्लासें डली रहेंगी, वहां से आप लोग क्रम से उन्हें देख सकते हैं। और यकीन मानिए कि आपको प्रीलिम्स में फ़ायदा पहुंचाएंगी, साथ में ही आपको मुख्य परीक्षा में भी काफ़ी फ़ायदा पहुंचाने वाली है। आपका बेस मजबूत होगा और बेस मजबूत होता है तो आप देखते हैं आंसर राइटिंग में आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा होता है। आज हम लोग क्या बात करेंगे? आज हम लोग बात करेंगे भारत में ब्रिटिश राज की स्थापना कैसे हुई है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो ब्रिटिश कंपनियां आई थी, यूरोपीय कंपनियां आई थी, वो सभी व्यापार के उद्देश्य से आई थी। लेकिन आप सभी जानते हैं कि परिस्थिति इस तरह की बनी, वो यहाँ शासन करने लगी। तो इसमें हम लोग क्लास में अंग्रेजों का यूरोपियों से संघर्ष किस तरह से हुआ, ये आपस में लड़ती रही कंपनियां, उस पर भी बात कर लेंगे। फिर हम आपने देखा है कि आंग्ल मैसूर संबंध किस तरह से रहे, इनके बीच युद्ध हुआ, उन युद्ध पर भी हम लोग बात करेंगे। आंग्ल मराठा संबंध किस तरह से रहे, फिर इनके बीच युद्ध भी हुआ, उस युद्ध पर भी बात करेंगे, इनके संबंधों पर भी बात करेंगे। आंग्ल सिख संबंध किस तरह से रहे हैं उस पर भी बात करेंगे। और आंग्ल सिंध संबंध किस तरह से रहे हैं, आंग्ल अवध संबंध किस तरह से रहे हैं, बर्मा और अफगानिस्तान के साथ ब्रिटिश संबंध किस तरह से रहे हैं, इन सब पर हम लोग विस्तार से बात करने वाले हैं। और आंग्ल का देखिए एक मतलब निकाला करिएगा आप लोग कि अंग्रेजों से होता है, आंग्ल का मतलब अंग्रेजों से लिया जाता है, ठीक है।
british east india company की स्थापना 1600 ईस्वी में भारत से व्यापार के लिए की गई थी और कंपनी का उद्देश्य भारतीय मसाला और कपड़ों के व्यापार से अधिका अधिकाधिक लाभ कमाना था। परंतु भारत की आंतरिक राजनीतिक दुर्बलता ने कंपनी को भारतीय राजनीति की तरफ आकर्षित किया है। और आप सभी को मालूम भी होगा, आप लोगों ने इतिहास पढ़ा है, पिछली क्लासें देखी है, तो आपको मालूम होगा कि यहाँ से हमारे यहाँ जो व्यापार करने आते थे ना, उन्हें कई गुना का लाभ होता था। हमारे यहाँ से आप देखिए मसालों की, जो हमारे यहाँ के मसाले थे, हमारे यहाँ के कपड़े थे, उनकी यूरोपीय देशों में बहुत मांग थी और इसी उद्देश्य से ये कंपनी आई हुई थी। लेकिन आप देखेंगे वो यहाँ एक परिस्थिति देखते हैं कि यहाँ सब एक बटे हुए हैं, आपस में लड़ रहे हैं, तो उन्हें लगा कि हम आसानी से यहाँ शासन कर सकते हैं और इन पर राज कर सकते हैं। एक उदाहरण देता हूँ आप लोगों को। मान लीजिए कि आप लोग किसी क्षेत्र में गए हुए हैं या किसी और राज्य में देख लीजिए, जिले में देख लीजिए, गांव में गए हुए हैं, वहाँ आप व्यापार करने से अपना बिजनेस करने के उद्देश्य से जाते हैं और आप लोग कुछ समय तक रहते हैं और आपको लगता है कि इस गांव में तो देखिए सभी में आपस में फूट पड़ी हुई है, यहाँ हम चुनाव लड़ सकते हैं, यहाँ हम शासन कर सकते हैं। तो आप क्या करेंगे कि वहीं बसकर आप लोग उन्हीं लोगों पर शासन करने लगेंगे। तो यही परिस्थिति यहाँ भी हुई। मुगलों के पतन के बाद आप देखेंगे उनके सामने इस तरह की परिस्थिति आ गई कि वो आसानी से एक तरह से शासन कर सकते थे। और जब शासन करेंगे तो आप देखिए कि यूरोप से पैसा नहीं लाना पड़ेगा, यहीं से पैसा की उगाही करेंगे, व्यापार करेंगे और फायदा अपने देश पहुंचा देंगे। और इसीलिए तो कहते हैं कि हम लोग, हमारे पास बहुत धनी आदमी हुआ करते थे, हमारा देश बहुत अमीर था और अंग्रेजों ने लूट लूट कर कई और शासकों ने लूटा और आप देखिए आज हमें किस स्थिति में पहुंचा दिया। भारत की आंतरिक दुर्बलता का लाभ उठाते हुए कंपनी भारत की शासक बन बैठी और भारत के भिन्न भिन्न भागों की भागों की अंग्रेजों द्वारा विजय की प्रक्रिया लगभग सौ वर्षों में पूरी हो जाती है और अंग्रेजों को राजनयिक और सैनिक असफलताओं का सामना करना पड़ा, परंतु अंत में वो विजयी होते हैं। अंग्रेजों ने 1613 में सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित की, फिर सोलह में हुगली में कोठी स्थापित की इन्होंने, सोलह सौ इकसठ में बंबई पर अधिकार कर लिया और अंग्रेजों ने अंग्रेजों में डचों ने भारत में अंग्रेजों ने डचों को बेदरा के युद्ध में और फ्रांसीसियों को वांडीवास के युद्ध में पराजित करके भारत भारतीय व्यापार पर एकाधिकार स्थापित कर लिया। कहने का मतलब है कि जो फ्रांसीसी कंपनी थी, जो डच कंपनी थी, इन्हें पराजित कर दिया और आप देखिए भारत से बाहर कर दिया एक तरह से, और यहाँ भारत व्यापार में अंग्रेजी कंपनी का एकाधिकार हो जाता है। अब कंपनी भारतीय राजनीति में भी निर्णायक भूमिका निभाने लगती है और आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष ने भारतीय शासकों की कमजोरी को उजागर कर दिया और जिसका लाभ उठाकर कंपनी भारतीय राजनीति में प्रभावी भूमिका निभाने लगी।
भारत के सबसे धनी प्रांत बंगाल पर कब्जा जमाने के पश्चात अंग्रेजों ने दक्षिण की तीन शक्तियों निजाम, मैसूर और मराठों को भी पराजित कर दिया और 19वीं शताब्दी के दूसरे शतक दशक तक उत्तर पश्चिमी भारत, पंजाब और सिंध को छोड़कर शेष समस्त भारत उनके सीधे प्रशासन अथवा संरक्षित राज्यों का भाग बन चुका था। और अंग्रेजों ने अंततः 1843 में सिंध और अठारह सौ उनचास में पंजाब को भी जीत लिया। इस पर भी इनका शासन हो जाता है। भारत के विभिन्न भागों भागों की अंग्रेजों द्वारा विजय की प्रक्रिया लगभग 100 वर्षों में पूरी हो गई। अंग्रेजों को अनेक राजनयिक और सैनिक असफलताओं का सामना करना पड़ा और अंत में आपको जैसा कि बताया कि वो जीत जाते हैं। यदि हम अंग्रेजों की सफलताओं का एक व्यापक दृष्टिपात करें तो स्पष्ट होगा कि अस्त्र शस्त्रों तथा भौतिक सभ्यताओं के क्षेत्र में वे अपने प्रतिद्वंदियों से बहुत आगे थे। और ये क्वेश्चंस कई बार आप देखते हैं कि आपसे इंटरव्यू में भी पूछ लेता है, कई बार आप देखते हैं प्रीलिम्स में पूछ लेता है और मुख्य परीक्षा में पूछ लेता है कि अंग्रेजों की सफलता के कारण क्या थे। समझ रहे हैं तो इन पॉइंटों को आप लोग जरूर याद रखिएगा। वो नई नई तकनीकों से आप देखें अस्त्र शस्त्र बना रहे थे और वे प्रहार शस्त्रों, युद्ध नीति, समयतंत्र में बहुत आगे हुआ करते थे। भारतीय शक्तियों द्वारा प्रयोग की जाने वाली तोपें और बंदूकें यूरोपियों द्वारा प्रयोग किए प्रयोग किए प्रयोग किए गए किए जाने वाले अस्त्र शस्त्रों के अनुपात में मंद गति, भारी तथा कम दूरी तक मार करने वाली थी। और कई भारतीय शक्तियां जैसे निजाम हो, मैसूर हो, मराठा हो तथा सिखों ने यूरोपीय सेना भर्ती की और यूरोपीय अस्त्र शस्त्र मंगवाए, परंतु उनके सैनिक, अफसर तथा जवान कभी भी नौ नौ सिखियों के स्तर के ऊपर नहीं उठ पाए और इसलिए वे अंग्रेजों द्वारा शिक्षित सैनिकों तथा अफसरों की बराबरी नहीं कर सके। और आप सभी जानते हैं कि देखिए जो युद्ध तलवार से होता था, लट्ठों से होता था, डंडों से होता था, वो आप देखिए कि समय खत्म हो जाता है। और आज आप देखिए कि वो युद्ध बचा है। आज तो आप देखते हैं कि रिवाल्वर की बात आ गई है, बंदूकों की बात आ गई है, तोपों की बात हो गई है। तो उस समय भी अंग्रेजों के पास इस थी और हमारे पास इस तरह की तो कोई अच्छी तकनीक भी नहीं थी। हमारे पास तकनीक थी तो आप देखिए कि किस तरह की तकनीक थी कि जो धीमी गति से भारी भरकम एक जगह से दूसरी जाने ले जाने में बड़ा परेशानी होती थी, कम दूरी तक मार पाती थी। अब आप देखिए कि एक तरह से आप यहाँ से अपनी तोप चला रहे हैं और अंग्रेजों की सेना दूर खड़ी हुई है, वहां तक पहुंच ही नहीं पा रही है, और वो तोप चला रहे हैं तो आप देखिए कि उनके पास इतनी दूरी, बहुत दूरी तक मिसाइल मार करने वाली क्षमता मिसाइल हुए हुआ करती थी। एक तरह से आप कह लीजिए अस्त्र शस्त्र हुआ करते थे।
अंग्रेज, अंग्रेजों का सामना एक ऐसे समाज से था जो अभी भी मध्ययुगीन धार्मिक उद्देश्य वाली मानसिक प्रवृत्ति से घिरा था और जिसमें एक राष्ट्रीय भावना जैसी आधुनिक प्रवृत्ति अभी जन्म नहीं ले पाई थी। और आप लोग देखेंगे, क्या देखेंगे कि मान लीजिए कि आप देखिए कि एक तरह से अगर बुंदेलखंड को, बघेलखंड को ले लीजिए, आप लोग उदाहरण दे रहा हूं कि आप देखेंगे अगर बुंदेलखंड में आप लोग लड़ रहे हैं अंग्रेजों के खिलाफ, तो वहीं आप देखेंगे कि बघेलखंड के राजा अंग्रेजों का सपोर्ट कर रहे थे। इसी तरह से आप देखेंगे, आप लोगों ने रानी लक्ष्मीबाई के बारे में जरूर पढ़ा होगा, आप लोगों ने सिंधिया घराने के बारे में जरूर पढ़ा होगा और पढ़ेंगे आने वाले समय में। तो आपने देखा होगा कि एक तरफ सिंधिया अंग्रेजों से मिले हुए थे और दूसरी तरफ आप देख रहे हैं कि अंग्रेजों से रानी लक्ष्मीबाई लड़ रही थी। तो आप देखिए अपने ही एक तरह से आप देखिए कि गिराने में उनकी मदद कर रहे थे और एक तरह से आप देखिए कि राष्ट्र प्रेम, राष्ट्रीय भावना विकसित नहीं हुई थी कि हमारा देश है, इसे बचाने के लिए। आप देखिए आज के समय में किसी भी भारत के किसी भी क्षेत्र पर कोई आक्रमण करे तो मुझे लगता है कि कोई भारतीय नहीं मिलेगा जो कहेगा कि अच्छा किया, अच्छा किया। सभी यही बोलते हैं कि आप लोग मुंह तोड़ जवाब दीजिए सेना से, और हमारी सेना देती भी है। अंग्रेजों का यूरोपीयों से संघर्ष अगर आप देखें, लड़ाई देखें, तो यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों में भारत में सर्वाधिक प्रभावी अंग्रेज रहे हैं और जिनकी सफलता का प्रमुख कारण उनके द्वारा भारत सहित संपूर्ण एशियाई व्यापार के स्वरूप को समझना था तथा व्यापार व्यापार विस्तार में राजनैतिक सैन्य शक्ति का सहारा लेना था। अंग्रेजों के समक्ष प्रबल व्यापारिक एवं सैन्य चुनौती फ्रांसीसी ही पेश कर सके और कुछ चुनौती डचों ने भी डचों ने भी प्रस्तुत की, परंतु डच ज्यादा देर तक नहीं टिक सके। और अंग्रेजों का पुर्तगालियों से प्रथम संघर्ष स्वाली में ग्यारह सौ सोलह सौ ग्यारह में हुआ, जहां हेनरी मैडलटन ने आप देखेंगे कि, कि नेतृत्व में अंग्रेजी जलबेड़े ने पुर्तगाली जलबेड़े को हरा दिया और सोलह सौ बासठ में अंग्रेज और पुर्तगाली वैवाहिक संबंधों में बंध गए। और इस प्रकार से अंग्रेजों के समक्ष पुर्तगाली चुनौती समाप्त हो जाती है। क्या हो जाती है? समाप्त हो जाती है इनकी। फिर आप देखेंगे भारतीय व्यापार पर अधिकार को लेकर अंग्रेजों और डचों के मध्य चलने वाला संघर्ष ये 1723 के अम्बो अम्बोयाना कांड के चलते अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंचा। और इस हत्याकांड में आप देखेंगे 10 अंग्रेज और 9 जापानियों की सामूहिक हत्या और डच किले पर आक्रमण का अभि अभियोग लगाकर की गई थी। और सत्रह सौ उनसठ में लड़े गए बेदरा के युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को पराजित कर दिया और उनकी शक्ति भारत से समाप्त हो जाती है। एक क्वेश्चन आप देखिए, कई बार आपका वनडे एग्जाम होता है ना, उसमें भी क्वेश्चंस पूछ लेता है, जैसे SSC, Bank, Railway, इस तरह के तमाम एग्जाम होते रहते हैं। अब आप पूछ, आपसे पूछ लेगा या स्टेट PCS में पूछ लेगा, कहीं भी पूछा जा सकता है कि वेदरा का युद्ध किन किन के बीच हुआ था। तो आप लोगों को याद होना चाहिए अंग्रेजों और डचों के बीच।
आप देखेंगे 1845 में डेनिश कंपनी ने अपना समस्त भारतीय वाणिज्य व्यापार कंपनी अंग्रेजी कंपनी के सुपुर्द कर दिया और भारत में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य होने वाले संघर्ष से डेनिश कंपनी का कोई लेना देना न था। और अठारह सत्रह सौ बयालीस के पश्चात फ्रांसीसी व्यापारिक लाभ प्राप्त करने की अपेक्षा अपेक्षा राजनीतिक महत्वाकांक्षा में संलग्न हो गए और फलस्वरूप अंग्रेज व फ्रांसीसियों में संघर्ष प्रारंभ हो गया और दोनों के मध्य हुआ कर्नाटक का युद्ध, और इसे आप लोग कर्नाटक के युद्ध के नाम से जानते हैं। कोरोमंडल तट पर स्थित कर्नाटक पर अधिकार को लेकर दोनों कंपनियों में लगभग 20 वर्षों तक संघर्ष चलता रहा। क्या चलता रहा? संघर्ष चलता रहा। और आप देखें कि प्रथम कर्नाटक युद्ध आप देखें तो 1746 से 48 के बीच होता है। एक क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा कि प्रथम कर्नाटक युद्ध कब हुआ था, कब तक चला था? 1746 से लेकर 1748 तक। यह युद्ध ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार के युद्ध के साथ प्रारंभ होता है, लेकिन युद्ध का तत्कालीन कारण अंग्रेज कैप्टन वर्नेट के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना द्वारा कुछ फ्रांसीसी जहाजों पर अधिकार कर लेना था और बदले में फ्रांसीसी गवर्नर मारिसस ला बुर्दनेन के सहयोग से डुप्ले ने मद्रास के गवर्नर मॉर्स को आत्मसमर्पण के लिए मजबूर कर दिया। यूरोपीय यूरोप में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य ऑस्ट्रिया में लड़े जा रहे उत्तराधिकार युद्ध की समाप्ति हेतु 1740 में ऑक्सला, ये माफ करिएगा 1748 की बात हो रही है, ऑक्सला सेफेल नामक संधि होती है और इसके संपन्न होने पर भारत में इन दोनों कंपनियों के बीच संघर्ष समाप्त हो जाता है और मद्रास पुनः अंग्रेजों को मिल जाता है। आप सभी जानते हैं इस बात को। जब आप देखिए दो पार्टियों में युद्ध हो रहा हो और जब वो युद्ध समाप्त होता है तो किसी संधि के तहत ही समाप्त होता है। तो ये आप लोग जो अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच जो युद्ध हो रहा था ये ऑक्स ला सेफेल नामक संधि के तहत खत्म हुआ था 1748 में। फिर आप देखेंगे इनके बीच दूसरा युद्ध होता है जिसे आप लोग द्वितीय कर्नाटक युद्ध के नाम से जानते हैं। ये सत्रह सौ उनचास से लेकर सत्रह सौ चौवन तक चलता है। यह युद्ध कर्नाटक व हैदराबाद के सिंहासनों के विवादास्पद उत्तराधिकार को लेकर हुआ और जिसका कारण कर्नाटक की नवाबी का पद था और चांद चांद्रा साहब ने कर्नाटक की नवाबी के लिए डुप्ले का सहयोग प्राप्त किया। दूसरी ओर डुप्ले ने मुजफ्फर जंग के लिए दक्कन की सूबेदारी का समर्थन किया और अंग्रेजों ने अनवरुद्दीन और नासिर जंग को अपना समर्थन प्रदान किया। रॉबर्ट क्लाइव सत्रह सौ इक्यावन में 500 सिपाहियों के साथ धारवाड़ पर धावा बोलकर कब्जा कर लिया और शीघ्र ही फ्रांसीसी सेना को आत्मसमर्पण हेतु विवश होना पड़ा और चांदा साहब की हत्या कर दी जाती है इसमें।
और फ्रांसीसी, फ्रांस स्थित अधिकारियों ने भारत में डुप्ले की नीति की आलोचना करते हुए उसे वापस इंग्लैंड बुला लिया और उसके स्थान पर गोडह्यू को 1 अगस्त सत्रह सौ चौवन को गवर्नर बनाया गया। गोडह्यू तथा अंग्रेजों के मध्य 1755 में होने वाली पौंडीचेरी की संधि के द्वारा द्वितीय कर्नाटक युद्ध समाप्त हो जाता है। इन संधियों को आप लोगों को जरूर याद रखना है, इनकी डेट को भी आप लोगों को जरूर रखना है और जिन जिन के बीच ये युद्ध हो रहा है इन्हें भी आप लोगों को याद रखना है। फिर आप देखेंगे तृतीय कर्नाटक युद्ध होता है, ये सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ तिरसठ तक रहता है। यह युद्ध प्रथम युद्ध की भांति यूरोपीय संघर्ष का प्रसार तथा परंतु इसका तत्कालिक कारण था और क्लाइव वाटसन द्वारा बंगाल स्थित चंदनगर पर अधिकार। इस युद्ध के अंतर्गत अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच वांडीवास नामक निर्णायक लड़ाई लड़ी गई और आप देखेंगे 22 जनवरी 1760 को लड़े गए वांडीवास के युद्ध में अंग्रेजी सेना को आयरकूट ने तथा फ्रांसीसी सेना को लाली ने नेतृत्व प्रदान किया और इस युद्ध में फ्रांसीसी पराजित हुए और यही पराजय भारत में क्या हुआ, यही पराजय भारत में उनके पतन की शुरुआत थी। और आप देखेंगे 16 जनवरी 1761 में ये आप देखेंगे पौंडीचेरी पर अंग्रेजों का अधिकार हो जाता है और सत्रह सौ चौंसठ में पेरिस की संधि के तहत ये युद्ध समाप्त हो जाता है। भारत में फ्रांसीसी शक्ति की असफलता के प्रमुख कारण ये आप लोग जरूर याद रखना है आपको। फ्रांसीसी सरकार का असहयोग, कंपनी को, कंपनी का सामंती स्वरूप, अत्यधिक शाही नियंत्रण, इंग्लैंड की नौ सैनिक सर्वोच्चता, ये इसके भारत में जो फ्रांसीसी शक्ति का असफलता या पतन हुआ है उसके कारण माने जाते हैं। इन तीन को जरूर आप लोग याद रखिएगा। अब हम लोग बात करते हैं आंग्ल मैसूर संबंध, इनके किस तरह से संबंध रहे। मैसूर का नवोदित शक्तिशाली राज्य भी अंग्रेजों की आंख की किरकिरी था, यानी कि वो कहते हैं ना कि एक गांव की तरफ कहा जाता है ग्रामीण क्षेत्रों में कि आंख नहीं सुहा रहा है, यानी कि आंख से अच्छे से आप उसे सामने वाले को नहीं देख रहे हैं, आपको उससे जलन हो रही है। तो अंग्रेजों से आप देखिए, अंग्रेजों को मैसूर भी खतरा था और ब्रिटिश साम्राज्य के दक्षिण विस्तार में यह सबसे बड़ा रोड़ा था। और बंगाल में अपनी शक्ति की स्थापना के पश्चात मैसूर पर विजय प्राप्त करना भी कंपनी के अधिकारियों का उद्देश्य बन गया था। चार आंग्ल मैसूर युद्धों के परिणाम स्वरूप अंग्रेज अंग्रेज अंततः मैसूर पर अपना आधिपत्य कायम करने में सफल हो जाते हैं। चार आंग्ल मैसूर युद्ध हुए, आप समझ रहे हैं, अंग्रेजों के मध्य और मैसूर के मध्य, इन दोनों के मध्य आप देखिए चार युद्ध हुए। इन चारों युद्धों को भी आप लोगों को याद रखना होगा। आंग्ल मैसूर संबंध का आरंभ हैदर अली के उत्कर्ष से आरंभ होता है और हैदर अली का उदय 18वीं शताब्दी के भारतीय इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना है और उसने मैसूर को थोड़े ही समय में एक संगठित एवं शक्तिशाली राज्य के रूप में बदल दिया और अंग्रेजों की प्रगति दक्षिण में धीमी कर दी थी उसने। और आप देखेंगे हैदर अली का जीवन वृत्तांत। हैदर अली का जन्म 1721 में वुडी वुडी कोटा के एक साधारण परिवार में हुआ था। उसका पिता फतेह मोहम्मद मैसूर राज्य में एक साधारण नौकरी करता था और कालांतर में अपनी योग्यता के आधार पर वो सेना में फौजदार सेना में फौजदार बन गया। और हैदर अली यह भी अशिक्षित था और परंतु उससे वीरोचित गुण, सैनिक प्रतिभा और कूटनीतिकता कूट कूट कर भरी हुई थी। तो यहाँ से आप लोगों को एक बात समझ में आती है और इसके कई उदाहरण आप लोगों ने अपनी ज़िंदगी में भी देखे होंगे कि आपने देखा होगा कि जो जितना पढ़ा लिखा होता है, ऐसा नहीं कि हर पढ़ा लिखा व्यक्ति आप देखिए समझदार ही होगा और हर अनपढ़ व्यक्ति ना समझ ही होगा। कई व्यक्तियों को देखा है कि जो पढ़े लिखे नहीं है फिर भी आप देखिए उन अच्छी समझ रखते हैं, सोच रखते हैं और आप देखिए हर क्षेत्र में कामयाबी हासिल करते हैं, चाहे वो राजनीतिक कामयाबी हो या किसी और क्षेत्र में। और कई पढ़े लिखे लोगों को देखा है जो बेवकूफ़ी जैसी बातें करते हैं और आप देखिए अपनी इतनी नासमझ होते हैं कि आप देखिए अपनी ज़िंदगी में फैल ही होते रहते हैं। और उसे शीघ्र ही अपनी प्रतिभा दर्शाने का मौका मिल गया और मैसूर का राज्य पहले विजयनगर साम्राज्य का ही एक अंग था, परंतु उसने पतन के पश्चात वहां पर अड़े अड़ेयार वंश का शासन स्थापित हुआ जो हैदर अली के समय तक चलता रहा। और उस समय मैसूर का राजा चिक्क कृष्णराज था। और ये आप देखेंगे, परंतु वास्तविक शक्ति दो मंत्रियों, इसमें आप देखेंगे नज नजनराज और देवराज के हाथों में थी। नजराज हैदराज की हैदर की प्रतिभा से बहुत प्रभावित हुआ, उसने हैदर अली को सेना में बहाल कर दिया और शीघ्र ही अपनी प्रतिभा के बल पर वह डिंडीगुल का फौजदार बन गया और उसने फ्रांसीसियों की मदद से सेना को यूरोपीय ढंग से पुनर्गठित भी किया। और 1761 में उसने नन नंजराज को पद पद से हटाकर हटा दिया और स्वयं ही राजा बन गया और संरक्षक बह बैठा और अपने सारे विद्रोहियों को उसने कुचल दिया। और उसकी क्रांति सुनकर मुगल बादशाह ने उसे सीरा का, किसका, सीरा का सूबेदार बहाल कर दिया। हैदर अली ने एक तरफ तो प्रशासनिक सुधार किए और पॉलीगरों जमींदारों पर अंकुश रखा, तो दूसरी तरफ अपनी सेना के बल पर बेदनूर, सुंडा, कनारा, मालाबार, कोयम्बटूर और कोयम्बटूर, बारामहल आदि क्षेत्रों पर अधिकार कर मैसूर राज्य की सीमा अत्यधिक बढ़ा ली और हैदर हैदर अली ही मैसूर के वास्तविक शासक बन बैठा। राजा तो एक मा, नाम मात्र का था। उसकी बढ़ती बढ़ती प्रगति अंग्रेजों के लिए खतरनाक बन गई और अतः अंग्रेजों ने उस पर अंकुश लगाने का निश्चय किया। फिर आप देखेंगे हैदर अली की बढ़ती हुई शक्ति से अंग्रेज घबरा उठते हैं और लोगों ने हैदर को अपने नियंत्रण में लाने का उपाय सोचा। मराठे और निजाम भी हैदर से आतंकित थे और इसके साथ ही आरकाट के नवाब मोहम्मद अली को, जो हैदर का पुत्र था, अंग्रेजों ने शरण दे रखी थी और इससे हैदर अंग्रेजों से क्रुद्ध हो गया, यानी कि गुस्सा हो गया। और अंग्रेज भी मालाबार के जमींदारों के प्रवेश हैदर द्वारा छीने जाने से नाराज थे और दोनों पक्षों में युद्ध होना ही था और हुआ भी। तो इसमें आप देखेंगे प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध ये सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक चलता है। और युद्ध का कारण आप लोगों को याद रखना है, मद्रास सरकार द्वारा दक्षिण की राजनीति में भाग लेना प्रमुख कारण था। और अंग्रेजी सेनापति इसमें था कर्नल स्मिथ मद्रास से और कर्नल वुड बंबई से। त्रिचनापल्ली के युद्ध में निजाम और हैदर अली की सेनाएं पराजित हुई थीं और सत्रह सौ अड़सठ में हैदर अली ने मंगलौर पर अधिकार कर लिया। और आप देखेंगे सत्रह सौ उनहत्तर में मद्रास की संधि द्वारा युद्ध समाप्त हो जाता है और प्रथम युद्ध में हैदर अली को लाभ तथा अंग्रेजों को नुकसान हुआ। क्या हुआ? नुकसान हुआ। फिर आप देखेंगे कि द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध होता है, ये सत्रह सौ अस्सी से सत्रह सौ चौरासी के बीच होता है। तत्कालीन कारण अंग्रेजों द्वारा माहे पर अधिकार था और मराठों और निजाम की सहायता से हैदर ने सत्रह सौ अस्सी में अकार्ट जीत लिया और वारेन हेस्टिंग्स ने सालवई के संधि द्वारा मराठों को तथा गुंटूर का जिला देकर निजाम को हैदर से अलग कर दिया। फिर आप देखेंगे पोर्टो नोवा के युद्ध में हैदर अली सर आयर आयरकूट से पराजित हुआ और दिसंबर सत्रह सौ बयासी में उसकी मौत हो जाती है। क्या हो जाती है? मौत हो जाती है। मद्रास के गवर्नर मैक्टरनी के प्रयासों से सत्रह सौ चौरासी में टीपू और अंग्रेजों के मध्य मंगलौर की संधि हो जाती है। तो इस संधि को भी आप लोगों को याद रखना है। छोटे छोटे पॉइंट हैं, मुझे लगता है कि आप लोगों को याद रखना है। एक से दो बार आप लोग पढ़िएगा, देखिएगा, उसके बाद एक दो बार आप लोग पढ़ेंगे, देखेंगे तो मुझे लगता है कि सब कुछ याद भी बना रहेगा। कोई भारी भरकम ऐसी बात नहीं है कि आप लोग याद ना रख पाएं। आपके लिए सब क्या है, असंभव कुछ नहीं है, संभव है। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध ये सत्रह सौ नब्बे से बानवे के बीच। युद्ध का कारण टीपू द्वारा फ्रांस और तुर्की को अपने राजदूत भेजना और त्रावणकोर पर आक्रमण करना था। इसका तत्कालिक कारण उस समय का। और आप देखेंगे सत्रह सौ नब्बे में मी, मीडोज के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना ने आक्रमण कर परंतु वो पराजित हो जाती है। सत्रह सौ बानवे में कॉर्नवालिस ने श्रीरंगपट्टनम के दुर्ग को घेर लिया और मार्च सत्रह सौ बानवे में टीपू तथा अंग्रेजों के मध्य श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई और टीपू को टीपू को टीपू को टीपू को अपना आधा राज्य तथा तीन करोड़ रुपए क्षतिपूर्ति के रूप में देना पड़ा और भुगतान न करने तक अपने दो पुत्रों को जमानत के रूप में रखना पड़ा। कुरुक का राज्य अंग्रेजों के अधिकार में चला जाता है। और जब आप देखिए कि कोई राज्य, कोई शासक हारता है युद्ध में, तो उसे आप देखिए उस पर कोई संधि थोप दी जाती है और उस युद्ध में आप देखिए सबसे ज़्यादा नुकसान उसी को होता है, हारने वाले को।
और जीतने वाला जो कहता है उसे करना पड़ता है। फिर आप देखेंगे चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध होता है सत्रह सौ निन्यानवे में। सत्रह सौ अंठानवे में वेलजली की सहायक संधि के प्रस्ताव को वेलेजली या बेलजली को नकारा जाना युद्ध का तत्कालीन कारण बना और चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में मराठा और निजाम तटस्थ रहे और सत्रह सौ निन्यानवे में अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम पर अधिकार कर लिया और टीपू युद्ध करते हुए मारा गया इसमें। ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। मैसूर अड़ियार वंश के दो वर्षीय बालक कृष्ण राज को सौंप दिया गया और जिसमें सत्रह सौ निन्यानवे में अंग्रेजों से सहायक संधि कर ली और टीपू के परिवार के सदस्यों को वेल्लोर के किले में कैद कर दिया गया। कालांतर में विलियम बेंटिंक ने कुशासन के आधार पर मैसूर का अंग्रेजी राज्य में साम्राज्य में विलय कर लिया है। फिर आप देखेंगे आंग्ल मराठा संबंध, इनके संबंधों को देख लीजिए आप लोग, इनके बीच भी आगे जाकर युद्ध ही होता है। दक्षिणी भारत में ब्रितानियों का सबसे बड़ा प्रतिरोध मराठों से हुआ और भारत के इतिहास में तीन आंग्ल मराठा युद्ध हुए और ये तीन युद्ध सत्रह सौ पचहत्तर से लेकर अठारह सौ अठारह तक चलते रहे और ये युद्ध ब्रिटिश सेनाओं और मराठा महासंघ के बीच हुआ और नाना फडणवीस ने सत्रह सौ बहत्तर में से लेकर अठारह सौ तक मराठों को एकता के सूत्र में बांधे रखा और उनके नेतृत्व में मराठों ने ब्रितानियों से भीषण संघर्ष किया, टक्कर दी। उन्होंने सत्रह सौ उन्यासी में प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध में ब्रितानियों को करारी शिकस्त दी थी और इन इन युद्धों का परिणाम यह हुआ कि मराठा महासंघ पूरी तरह से विनाश हो गया। मराठों में पहले से ही आपस में काफी भेद भेदभाव थे, जिसके कारण वह अंग्रेजों के विरुद्ध एकजुट नहीं हो सके। और एक कहानी मुझे लगता है कि आप सभी ने पढ़ी होगी बचपन में कि एक बाप के चार बेटे थे, वो बड़ी लड़ाई होती रहती थी। एक दिन बाप ने चारों को बुलाया, एक अलग अलग लक, लकड़ी दी, सबने तोड़ दी। फिर कहते हैं कि उसे गट्ठा बांध के सभी लकड़ियों को एक करके दिया और कहा कि इसे तोड़ के दिखाइए इकट्ठे में, तो वो नहीं तोड़ पाते हैं। तो कहते हैं इससे ये सीख मिलती है कि वो जब एकता बनाओ रखोगे तो कोई आपको नहीं तोड़ सकता है, जब आप अलग अलग हो जाओगे तो आपको कोई भी तोड़ देगा। तो उस समय आप लोग यही देखेंगे कि अपने अपने एक तरह से राज्य को बचाने के लिए अंग्रेजों के सामने नतमस्तक हो जाते थे, उनसे जा मिलते थे। ब्रितानियों का मानना था कि नाना के रहते मराठों पर विजय संभव नहीं है। और आप देखेंगे नाना फडणवीस अपने समय का भारत का नहीं परंतु एशिया का महान कूटनीतिज्ञ था, जहां रघुनाथ राव ने ईस्ट इंडिया कंपनी से मित्रता करके पेशवा बनने का सपना देखा और अंग्रेजों के साथ सूरत की संधि कर ली। आप देख रहे हैं, एक तरफ आप देख रहे हैं ये अंग्रेजों से मिल रहे हैं रघुनाथ राव, वहीं कायर बाजीराव द्वितीय ने, देखिए कायर बाजीराव द्वितीय ने बसीन भागकर अंग्रेजों के साथ बसीन की बसीन की संधि की मराठों की स्वतंत्रता को बेच दिया। इसलिए कह रहा हूं कि हमारे आपके कर्म ही एक तरह से तय करते हैं इतिहास में कि हमें कौन जगह मिलेगी। आज भी आप लोग इतिहास की स्पेशल बुक्स उठा के देखिए आप लोग, हम लोग देखिए रानी लक्ष्मीबाई को बड़ा सम्मान करते हैं, पूछते हैं, उनके सामने सिर झुकाते हैं। और सिंधिया के लिए साफ लिखा हुआ है कि सिंधिया गद्दार था। और आप देख रहे हैं कायर बाजीराव द्वितीय, समझ में आ रहा है? तो आप देखिए कि उस समय भले ही अंग्रेजों से मिलकर आपने सब कुछ पा लिया हो, अपना राज्य बना लिया हो, राजा बन गए हो, लेकिन आज आप देख रहे हैं कि एक तरह से उसका मूल्यांकन हुआ है इतिहास का, और उस समय उन्होंने जो भी कर्म किए उसके हिसाब से उन्हें गलत ठहराया जा रहा है। आज आप देखिए कि हम लोग जो भी कर रहे हैं इसके आने वाले समय में इतिहास लिखा जाएगा और उसमें हमारे सही गलत होने का पूरा प्रमाण रहेगा। अगर हम सही होंगे तो हमें सम्मान आने वाले समय में मिलेगा। मराठों के पतन में मुख्य भूमिका बाजीराव द्वितीय की ही रही थी और जिस जिसने अपनी कायरता और धोखेबाजी से संपूर्ण मराठों अपने कुल को कलंकित किया। और प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध देख लीजिए, ये 1775 से 1782 के बीच होता है। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध 1775 से 1782 तक चल, चला। और Raghoba Raghunath Rao East India Company से साठ गांठ करके स्वयं पेशवा बनने का सपना देखने लगा और उसने 1775 में अंग्रेजों से सूरत की संधि की और जिसके अनुसार बंबई सरकार राघोवा राघोवा से डेढ़ लाख रुपए मासिक खर्च ले, खर्च लेकर उसे 2500 सैनिक की सहायता देगी। इस सहायता के बदले राघोवा ने अंग्रेजों को बंबई के समीप स्थित साल सेठ द्वीप तथा इसे साल्ट सेट भी कहते हैं, साल सेत भी कहते हैं, और बसीन को देने का वचन दिया था। संयुक्त सेना ने मई 1775 में आनंद नगर के मध्य स्थित अरस नामक स्थान पर पेशवा की सेना को पराजित कर दिया और दूसरी ओर पूना में पेशवा की संरक्षक समिति का नेतृत्व नाना फडणवीस कर रहे थे। और नाना फडणवीस ने अंग्रेज कैप्टन ऑफ्टन अंग्रेजों का प्रतिनिधित्व से मार्च 1776 में पुरंदर की संधि की और इसके तहत व्यवस्था की गई कि कंपनी रघुनाथ राव का समर्थन नहीं करेगी, परंतु सालसेत द्वीप पर कंपनी का अधिकार बना रहेगा। और पुरंदर की संधि निरर्थक सिद्ध हुई और क्योंकि लंदन स्थित बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने सूरत की संधि को स्वीकार करते हुए पुरंदर की संधि को अस्वीकार कर दिया और आप देखेंगे कि अस्वीकार कर दिया और बंबई सरकार भी इस संधि को मानने को तैयार नहीं हुई क्योंकि उसे सूरत की संधि अधिक लाभदायक प्रतीत हुई। और सत्रह सौ उन्यासी में कंपनी सेना की सेना की बड़गांव नामक स्थान पर भयंकर हार हुई, उसे बड़गांव की संधि करनी पड़ी। और इस हार के बावजूद भी वारेन हेस्टिंग्स ने सालवाई की संधि मई सत्रह सौ बयासी में होने तक युद्ध जारी रखा और लगभग सात वर्ष की युद्ध के पश्चात सत्रह सौ बयासी में महादजी सिंधिया और अंग्रेज प्रतिनिधिमंडल डेविड एंडरसन के बीच सालवाई गांव में सत्रह सूत्री संधि संपन्न हुई, सालवाई की संधि। और संधि की शर्तों के अनुसार दोनों पक्षों ने एक दूसरे के जीते गए प्रदेशों को छोड़ देने का वादा किया और मात्र साल से द्वीप तथा एलिफेंटा द्वीप ही अंग्रेजों के अधिकार में रह गए। अंग्रेजों ने राघोवा का साथ छोड़ दिया और पेशवा द्वारा राघोवा को पेंशन दी गई। साथ ही कंपनी ने माधवराव नारायण को पेशवा के रूप में मान्यता प्रदान कर दी। फिर आप देखेंगे द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध होता है, ये आप देखेंगे 1803 से लेकर 1806 तक। द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध आपका 1803 से 1806 तक चलता है और बाजीराव द्वितीय को अपने अधीन बनाने के पश्चात अंग्रेज इस बात के लिए प्रयत्नशील थे कि वे होलकर, भोंसले और महादजी सिंधिया को भी अपने अधीन कर लें और साथ ही वे अपनी कूटनीति से उस पारस्परिक कलह और फूट को बढ़ावा भी देते रहे, जो मराठा राजनीति का सदा ही एक गुण रहा था। और आप देखें कि 13 मार्च 1800 को नाना फडणवीस की मृत्यु के साथ ही मराठों की एकता भी नष्ट हो गई और गायकवाड़, बड़ौदा, भोंसले, नागपुर, होलकर, इंदौर, सिंधिया, ग्वालियर आदि मराठा मराठा सरदारों के आपसी झगड़ों से परेशान होकर पेशवा बाजीराव द्वितीय अंग्रेजों के संरक्षक में चला गया। उसने दिसंबर 1802 में, कब? दिसंबर दो, दिसंबर 1802 में बेसेन की बेसेन की संधि द्वारा सहायक संधि स्वीकार कर ली और अब ब्रितानियों ने पेशवा को पुनः पूना की गद्दी पर बैठा दिया और इससे मराठा सरदार क्रुद्ध यानी कि गुस्सा हो उठे, क्योंकि बेसेन की संधि द्वारा पेशवा ने मराठों की स्वतंत्रता को बेच दिया और अब दौलतराव सिंधिया और रघुजी भोंसले ने मिलकर ब्रितानियों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी, लड़ाई की घोषणा कर दी और इस प्रकार द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध आपका प्रारंभ हो जाता है। लॉर्ड वेलेजली ने लॉर्ड लेक को उत्तरी भारत में तथा आर्थर वेलेजली को दक्षिणी भारत में मराठों के विरुद्ध मोर्चा सौंपा और आर्थर वेलेजली ने अहमदनगर पर अधिकार कर लिया। उन्होंने भोंसले और सिंधिया को असई, अरगांव और उड़ीसा से में परास्त कर दिया, हरा दिया और भोंसले ने अंत में बाध्य होकर देवगांव की संधि कर ली। किसने? भोंसले ने। और उत्तर, उधर उत्तरी भारत में लॉर्ड लेक ने सिंधिया को पराजित करके दिल्ली, अलीगढ़, आगरा पर अधिकार कर लिया और सिंधिया को भी विवश होकर सुरजी अर्जुन गांव की संधि करनी पड़ी और इसके द्वारा अहमदनगर, भड़ोच, दिल्ली एवं आगरा का ब्रिटिश साम्राज्य में मिला विलय कर लिया गया और वे भारत की सर्वोच्च शक्ति बन गए। वेलेजली की साम्राज्यवादी नीति से रुष्ट होकर डायरेक्टरों ने उसके स्थान पर जॉर्ज बार्लो को गवर्नर जनरल बनाया। उसने फरवरी 1806 में होलकर से संधि कर ली और इसके अनुसार होलकर ने चंबल नदी के उत्तर के प्रदेश ब्रितानियों को सौंप दिए और ब्रितानियों ने चंबल नदी के दक्षिण प्रदेश होलकर को लौटा दिए। फिर आप देखेंगे तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध ये सत्रह सौ अठारह सौ सत्रह से अठारह सौ अठारह के बीच चलता है। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध आपका 1817 से 1818 तक चला और दूसरे अंग्रेज मराठा युद्ध के परिणाम से ना तो किसी मराठा सरदार को संतोष हुआ और ना ही पेशवा को, और उन सब सबको अपनी सत्ता और प्रतिष्ठा छिन जाने से खेद हुआ यानी कि दुख हुआ। और यह युद्ध अंत रूप से वारेन हेस्टिंग्स के भारत के गवर्नर जनरल बनने के बाद लड़ा गया और मराठे अपनी आपसी फूट के कारण परा, पराजित हुए और पेशवा बाजीराव द्वितीय ब्रितानियों के बढ़ते प्रभुत्व से चिंतित थे एवं मराठा सरदारों में एकता स्थापित करना चाहते थे। पूना में ब्रिटिश रेजिमेंट एल्फिंस्टन पेशवा की गतिविधियों को संदिग्ध मानता था और इस समय गायकवाड़ ब्रिटिश संरक्षण में चला गया था और पेशवा पेशवा तथा गायकवाड़ के बीच कुछ विवाद होने पर गायकवाड़ ने इसके निपटारे हेतु अपने मंत्री गंगाधर राव को पूना भेजा और जहां उसकी हत्या हो जाती। इसके लिए ब्रितानिया पेशवा को जिम्मेदार मानते थे और 13 जून 1817 को एक संधि द्वारा ब्रितानियों ने पेशवा की शक्ति को समाप्त कर दिया। अतः पेशवा ने ब्रितानियों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी और अंग्रेजों ने नवंबर 1817 में महादजी सिंधिया के साथ ग्वालियर की संधि की और जिसके अनुसार महादजी सिंधिया पिंडारियों के दमन में अंग्रेजों का सहयोग करेगा और साथ ही चंबल नदी से दक्षिण पश्चिम के राज्यों पर अपना प्रभाव हटा लेगा। जून 1817 में अंग्रेजों ने पेशवा से पूना की संधि की और जिसके तहत पेशवा ने मराठा संघ की मराठा संघ की अध्यक्षता त्याग दी और इन संधियों के पहले ही संपन्न हुए मई 1816 में नागपुर की संधि को भोंसले ने स्वीकार कर लिया और कालांतर में संधि का उल्लंघन करते हुए पेशवा भोंसले और होलकर ने अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी और परिणामस्वरूप किरकी में पेशवा सीतावड़ी में भोंसले और महिदपुर में होलकर की सेनाओं को अंग्रेजों की सेना ने बुरी तरह से पराजित किया और इन संघर्षों के बाद मराठों की सैन्य शक्ति अब पूरी तरह से समाप्त हो जाती है और जनवरी 1818 में होलकर ने अंग्रेजों से मंदसौर की संधि कर ली। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ लेगा कि मंदसौर की संधि कब हुई और किस किन के बीच हुई, तो ये भी आप लोगों को याद रखना होगा, होलकर और अंग्रेजों के बीच। और जिसके अनुसार उसने राजपूत राज्यों पर पर से अपने अधिकार वापस ले लिए और पेशवा बाजीराव द्वितीय ने कोरेगांव और अंटी के युद्ध में हारने के बाद फरवरी 1818 में अंग्रेजों के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और अंग्रेजों ने पेशवा के पद को ही समाप्त कर बाजीराव द्वितीय को कानपुर के निकट बैठूर में पेंशन पर जीने के लिए भेज दिया और जहां पर अठारह में उनकी मौत हो जाती है। क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। चलिए तो हम लोग बात करते हैं आंग्ल सिख संबंध के बारे में। इनके किस तरह से संबंध रहे और आगे अब इनमें भी संघर्ष देखने को मिलेगा। तो महाराजा रणजीत सिंह ने जुलाई 1799 में लाहौर पर अधिकार कर लिया और उन्होंने 1805 में अमृतसर पर अधिकार कर लिया। और रंजीत सिंह ने 1806 और 1807 में दो बार पटियाला, नाभा एवं जिंद पर आक्रमण किया और वे ये राज्य ब्रिटिश संरक्षण में चले गए। 1809 में अमृतसर में ब्रितानियों तथा रंजीत सिंह के मध्य एक संधि हो गई और इनके अनुसार रंजीत सिंह ने सतलज यमुना के बीच के सिख रियासतों पर ब्रितानियों का प्रभाव मानते हुए उन पर आक्रमण न करना स्वीकार किया। वहीं ब्रितानियों ने सतलज तथा सिंधु नदी के बीच प्रदेशों पर रंजीत सिंह का प्रभाव मानते हुए उसमें उनमें हस्तक्षेप न करना स्वीकार किया। और आप देखेंगे कि संधि हो गई तो उसके बाद आगे कुछ हुआ होगा, कुछ परेशानी हुई होगी। सत्रह सौ आप देखेंगे ये 27 जून अठारह सौ उनतालीस में को रंजीत सिंह की मौत हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। और अपनी मृत्यु के समय वह एक विशाल साम्राज्य छोड़कर गए थे जो उत्तर में लद्दाख से लद्दाख व स्कार्दू तक और उत्तर पश्चिम में आप देखेंगे सुलेमान पहाड़ियों तक, दक्षिण पूर्व में सतलज नदी तक और आप देखेंगे दक्षिण पश्चिम में शिकारपुर सिंध तक फैला हुआ था। रंजीत सिंह ने ब्रितानियों ब्रितानियों से सौहार्दपूर्ण संबंध बनाए रखे और नाभा पटियाला जिंद के मामले में तथा तत्पश्चात सिंध के मामले में 1830-31 एवं कम शिकारपुर के मामले में 1836 में उन्होंने धैर्य से काम लेकर अनावश्यक संघर्ष को टाला और लॉर्ड ऑकलैंड ने दिसंबर 1838 में पंजाब की यात्रा की तथा रंजीत सिंह से मुलाकात की और उन्होंने दरबार में जाकर ब्रितानियों तथा सिखों की स्थायी मित्रता की प्रार्थना की और इसके बाद लाहौर में रंजीत सिंह ने एक संधि की और जिसके द्वारा ब्रितानियों ने अफगानिस्तान के मामलों में रंजीत सिंह का सहयोग प्राप्त कर लिया और इस समय ब्रितानियों का पंजाब सिंध को छोड़कर संपूर्ण भारत पर अधिकार था और वे बहुत शक्तिशाली थे। रंजीत सिंह ने धार्मिक भेदभाव के बिना सभी जातियों के व्यक्तियों के योग्यता अनुसार उच्च पदों पर नियुक्ति की, यानी कि आप कह सकते हैं कि धर्म एक तरह से धर्मनिरपेक्ष शासक थे, सभी धर्म के लोगों को बराबर एक तरह से सम्मान देते थे, अवसर देते थे। उनके प्रधानमंत्री डोगरा राजपूत राजा ध्यान सिंह और विदेश मंत्री फकीर अजीज अजीजुद्दीन थे। और आप देखेंगे आगे क्या देखेंगे, रंजीत सिंह एक महान एवं दूरदर्शी शासक थे। क्या दूरदर्शी शासक थे? और रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी आयोग एवं निर्बल थे और उनकी मृत्यु के 10 वर्षों बाद ही उनके साम्राज्य पर ब्रितानियों का अधिकार हो गया। तो सबसे पहले आप देखिए प्रथम आंग्ल और सिख युद्ध देख लीजिए, अंग्रेजों और प्रथम सिख युद्ध। महाराजा रंजीत सिंह के कई पुत्र थे और उनकी मृत्यु के पश्चात उनके पुत्रों में गद्दी को लेकर संघर्ष छिड़ गया। तो ये आज, आज, आज के समय में आप लोग राजनीति में देखते हैं ना कि जैसे ही आप देखते हैं कि बाप कमजोर पड़ता है तो भाइयों में और आप देखते हैं उनके बेटों में आपसी लड़ाई झगड़ा होने लगता है। तो उस समय भी आप देखिए गद्दी के लिए उस समय भी लड़ते रहते थे आपस में भाई चाचा। और इस संघर्ष में कई राजकुमार मारे गए और प्रत्येक राजकुमार सिख सेना को अपने साथ मिलाना चाहता था और अतः सिख सेना राजकीय नियंत्रण से मुक्त हो गई और सिख सेना ने महारानी जिंदा के भाई प्रधानमंत्री जवाहर सिंह की हत्या कर दी और रानी जिंदा जिंदा का अपमान किया। और आप देखेंगे महारानी जिंदा ने अपने इस अपमान का बदला लेने के लिए ब्रितानियों से साठ-गांठ की और उन्हें लाहौर पर आक्रमण करने के लिए उकसाया। और ब्रितानिया ब्रितानी अवसर की तलाश में थे और गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग्स ने हार्डिंग ने 13 दिसंबर 1845 को सिखों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी और सर्वप्रथम फिरोजपुर के समीप मुदकी नामक स्थान पर 18 दिसंबर 1845 को ब्रितानियों एवं सिखों में घमासान युद्ध होता है और इस युद्ध में ब्रितानियों का सेनापति ह्यूज गफ था और युद्ध के आरंभ में सिखों का पलड़ा भारी रहा और किंतु बाद में लाल सिंह के विश्वासघात के कारण सिख पराजित हो जाते हैं। और इस युद्ध में ब्रितानियों तथा सिखों दोनों को ही भारी हानि हुई और ब्रितानी समझ गए कि सिखों को परास्त करना आसान कार्य नहीं है। उसके बाद आप देखेंगे 21 दिसंबर 1845 में फिरोजपुर में सिखों और ब्रितानियों में पुनः संघर्ष होता है और इसमें सिख सेना बड़ी बहादुरी से लड़ती है, किंतु तेज सिंह की गद्दारी के कारण उन्हें पराजित होना पड़ा।
और आप देखेंगे 28 जनवरी 1846 को अलीवाल में पुनः सिखों व ब्रितानियों में कड़ा संघर्ष होता है और अंत में सबराऊ के युद्ध में ब्रितानियों ने सिखों को निर्णायक रूप में पराजित कर दिया। और इस युद्ध में सरदार श्याम सिंह अटारीवाल ने अद्भुत वीरता दिखाई और 20 फरवरी 1846 में ब्रितानियों ने लाहौर पर अधिकार कर लिया। और उसके बाद लाहौर की संधि होती है। अब आप देखिए, देख रहे होंगे हर युद्ध में अपने ही आप देख रहे हैं धोखा दे रहे हैं और उसमें हार जाना पड़ रहा है। लाहौर की संधि देखें तो 9 मार्च 1946 को ब्रितानियों ने सिखों को लाहौर की अपमानजनक संधि करने के लिए विवश किया और उनकी शर्तें इस प्रकार थीं। अब आप देखेंगे सिखों को इस संधि से नुकसान देखने को मिलेगा। सिख सेना को घटाकर 25 पैदल बटालियन और 12,000 घुड़सवार सैनिक को रखा गया। सिखों ने ब्रितानियों से छीनी उनकी 34 तोपें लौटा दी और ब्रितानियों ने सतलज व ब्यास नदी के बीच का प्रदेश तथा कांगड़ा का प्रदेश सिखों से छीन लिया। युद्ध क्षतिपूर्ति डेढ़ करोड़ करोड़ रुपया निश्चित की गई। चूंकि सिखों के पास इतना धन नहीं था और उन्होंने अपने जम्मू कश्मीर के प्रांत को एक करोड़ रुपये में महाराजा गुलाब सिंह को बेचकर वह धन ब्रितानियों को सौंप दिया। आगे जाकर आप देख रहे हैं कि आज भी जम्मू कश्मीर विवाद का कारण बना हुआ है। तो ये होता है लाहौर की संधि को याद रखिए। दिसंबर 1846 में सिखों की गतिविधियों पर नियंत्रण रखने के लिए सर हैरी लॉरेंस और जॉन लॉरेंस एवं एवं एक अन्य ब्रितानी को मिलाकर एक बोर्ड की स्थापना की गई। आवास के दिलीप सिंह की को रानी जिंदा के संरक्षण में गद्दी पर बैठाया गया। लाल सिंह को प्रधानमंत्री रहने के लिए रहने दिया गया। फिर आप देखेंगे द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध और लाहौर की संधि की अपमानजनक शर्तों को स्वतंत्रता प्रेमी सिख सहन नहीं कर सके और सर हेनरी लॉरेंस ने रानी जिंदा पर कुछ आरोप लगाकर उसे कैद कर बनारस भेज दिया और समूचे पंजाब के सिख सरदार अपनी महारानी महारानी के अपमान के विरुद्ध उठ खड़े और मुल्तान में गवर्नर मूलराज ने विद्रोह कर दिया और विद्रोह के दमन के लिए भेजा गया शेर सिंह भी उनके साथ मिल जाता है और धीरे धीरे विद्रोह पंजाब में फैलने लगता है और गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी 1848 से छप्पन में चाहता तो इस समय विद्रोह को दबा सकता था, किंतु उसने विद्रोह को पंजाब में फैलने दिया ताकि इसकी आड़ में पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय हो सके। उन्हें तो एक ना एक जरिया चाहिए था कि थोड़ी आग तो लगे, उसके बाद उस उस राज्य को कोई ना कोई हस्तक्षेप करके अपने में मिला ले। लॉर्ड डलहौजी ने 10 अक्टूबर 1848 को सिखों के विरुद्ध संघर्ष की घोषणा कर दी और सिखों ने शेर सिंह के नेतृत्व में युद्ध किया और 13 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को चिलिया चिलियावाला नामक स्थान पर सिखों ने ब्रितानियों को परा, परास्त कर दिया और अंत में ब्रिटिश सेनापति सर ह्यूज गफ ने 21 फरवरी उन्नीस सौ उनचास को गुजरात चेनाब नदी के पास का पास का कस्बा नामक स्थान पर सिखों का को निर्णायक युद्ध में परास्त कर दिया। गुजरात का युद्ध भारतीय इतिहास में महत्वपूर्ण युद्धों में से एक था, गुजरात का युद्ध। और इस युद्ध के सिख बड़ी बहादुरी से लड़े थे, किंतु अपने सी, सीमित साधनों के कारण वे पराजित हुए थे। और 13 मार्च अठारह सौ उनचास को सिखों में ने आत्मसमर्पण कर दिया, हथियार डाल दिए अंग्रेजों के सामने। इस युद्ध के पश्चात आप देखेंगे अठारह सौ उनचास में पंजाब का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कर लिया जाता है और अब समूचा भारत ब्रितानियों के आधिपत्य में आ गया। दिलीप सिंह को ईसाई बनाकर 1860 में अपनी माता के साथ इंग्लैंड भेज दिया गया और बाद में दिलीप सिंह ने पुनः सिख धर्म ग्रहण कर लिया और किंतु फिर भी उन्हें पुनः भारत नहीं आने दिया गया। और पंजाब में प्रशासनिक सुधार के लिए किए गए और तथा सर हेनरी लॉरेंस के स्थान पर सर जॉन लॉरेंस को पंजाब का चीफ कमिश्नर बनाया गया। और इस प्रकार पंजाब के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय के साथ ही आंग्ल सिख संघर्ष समाप्त हो गया। अब समूचा भारतवर्ष ब्रितानियों के प्रभुत्व में आ चुका था। अब हम लोग बात कर लेते हैं आंग्ल मराठ आंग्ल सिंध संबंध के बारे में। अंग्रेज आप देखेंगे सिंध से भी काफी समय तक अच्छे इनके संबंध रहे। सामरिक, राजनीतिक और व्यापारिक कारणों के चलते सिंध पर अंग्रेजों का प्रभुत्व आवश्यक था और एशिया में रूस के बढ़ते प्रभाव से चिंतित होकर ही अंग्रेजों ने सिंध विजय की योजना बनाई। क्या बनाई? योजना बनाई। और आप देखेंगे कि सिंध के सिंध के साथ अंग्रेज प्रारंभ से ही व्यापारिक संबंध कायम करना चाहते थे। उन्होंने वहां पर अपनी व्यापारिक कोठियां भी कायम कर ली थी और परंतु 18वीं शताब्दी तक अनेक कारणों से उनके व्यापार की प्रगति नहीं हो सकी और फ्रांसीसी आक्रमण के समय उन्हें सिंध की उपयोगिता ज्ञात हुई और उन्होंने उन्होंने सिंध की तरफ अपना ध्यान दिया। 1809 में लॉर्ड लॉर्ड मिंटो ने अपना एक दूत सिंध भेजा और जिसने सिंध के अमीरों के साथ एक शाश्वत मित्रता की संधि की और इस संधि के अनुसार अमीरों ने यह आश्वासन दिया कि वे फ्रांसीसियों फ्रांसीसियों को सिंध में नहीं बसने देंगे और पंजाब में अपनी स्थिति सुदृढ़ यानी कि मजबूत करने के पश्चात रंजीत सिंह ने सिंध विजय की योजना बनाई और उन्होंने बेंटिंक के समक्ष सिंध को जीतकर आपस में बांट लेने का प्रस्ताव भी रखा और जिसमें बेंटिंक ने अस्वीकार कर लिया कर दिया। और 1831 में बोर्ड ऑफ कंट्रोल के प्रधान लॉर्ड एलनबरो ने अलेक्जेंडर बर्न्स को सिंधु नदी की खोज के लिए भेजा। वह सिंधु नदी के जलमार्ग से लाहौर पहुंचा और आप देखेंगे कि सिंध से लाहौर तक जलमार्ग की खोज सिंधियों के लिए विपत्ति का सूचक था और अंग्रेजी अंग्रेज अब सिंध के व्यापारिक और नौगम्यता के महत्व को समझ गए थे और और उस पर अपना प्रभाव जमाने को व्याकुल हो उठे। 1831 में बेंटिंक ने कर्नल पोटिंगर को सिंध के अमीरों के साथ एक व्यापारिक संधि पर बातचीत करने के लिए भेजा और सिंध के अमीर संधि के प्रस्ताव से प्रसन्न नहीं थे और उन्होंने अफगानिस्तान अफगानिस्तान से सहायता की मांग की, परंतु निराश और विवश होकर 20 अप्रैल 1832 को कंपनी के साथ एक संधि कर ली और संधि की शर्तों के अनुसार भारतीय व्यापारियों एवं पर्यटकों को जल तथा जल एवं स्थल मार्ग द्वारा सिंध आने जाने एवं व्यापार करने की अनुमति मिल गई, लेकिन इन मार्गों का उपयोग सैनिकों या फिर फौजी सामान के सामान के आवागमन के लिए प्रतिबंधित कर दिया गया। लॉर्ड ऑकलैंड ने रूसी प्रभाव को रोकने के लिए सिंध में अंग्रेजी प्रभाव को बढ़ाने एवं रंजीत सिंह की कार्रवाइयों पर रोक लगाने का निश्चय किया और पुंटिंगर को हैदराबाद सिंध संधि का प्रस्ताव लेकर भेजा गया। उसके दबाव में आकर 20 अप्रैल 1838 को कंपनी एवं सिंध के अमीरों अमीरों में एक संधि होती है और जिसके अनुसार उन्होंने सिख और अमीरों के बीच होने वाले झगड़े में मध्यस्थता की भूमिका निभाने का वचन लिया। ऑकलैंड ने जून 1838 में रंजीत सिंह और शाह सुजा के साथ एक त्रिदलीय संधि कर ली और जिसके अनुसार सिंध के साथ झगड़े में रंजीत सिंह ने भी अपने कंपनी की मध्यस्थता स्वीकार कर ली और शाह सुजा एक निश्चित राशि के बदले सिंध पर अपने प्रभुत्व के सारे दावों को त्याग देने को तैयार होगा हो गया। इसके बदले ऑकलैंड ने अमीरों से काफी धन वसूला। अमीरों ने फरवरी अठारह सौ उनतालीस में कंपनी के साथ एक नई संधि की और संधि की धाराओं के अनुसार सिंध की रक्षा के लिए अंग्रेजी सहायक सेना रखी जानी थी और बिना कंपनी की अनुमति के अमीर किसी विदेश विदेश शक्ति से संबंध नहीं बनाएंगे। अफगान युद्ध में अठारह सौ उनतालीस से बयालीस अमीरों ने कंपनी की सहायता की और 1842 में लॉर्ड एलनबरो गवर्नर जनरल बनकर भारत आता है और वे अफगान युद्ध में खोई हुई अपनी प्रतिष्ठा को सिंध की विजय द्वारा स्थापित करना चाहते थे और इसलिए उन्होंने सिंध विजय की योजना बनाई और सितंबर 1842 में चार्ल्स नेपियर को सिंध का रेजिमेंट बहाल किया, रेजिडेंट बहाल किया। नेपियर की को शीघ्र ही एक सुन सुनहला मौका मिला और खैरपुर में एक उत्तराधिकार संबंधी संबंधी झगड़े ने उसे यह मौका प्रदान किया और नेपियर ने मीर रुस्तम अली के पुत्र की जगह उसके भाई के दावे को मान्यता प्रदान की। अब संधि के अमीरों के साथ युद्ध, संधि के अमीरों के साथ आप देखेंगे युद्ध आरंभ प्रारंभ हो गया। और आंग्ल सिंध युद्ध देखेंगे तो 1843 की बात हो रही है। बलूचियों ने 15 फरवरी 1843 को ब्रिटिश रेजिडेंसी पर आक्रमण कर दिया और आउट्रम एवं नेपियर को भागकर जहाज पर शरण लेनी पड़ी। नेपियर अब पूरी शक्ति से बलूचियों को परास्त करने में व्यस्त हो गया और दो दिन के पश्चात ही उसमें मियानी मियानी में बलूचियों को बुरी तरह से पराजित किया। और इस हार से घबराकर खैरपुर और हैदराबाद के तीन तीन अमीरों ने अंग्रेजी अधीनता स्वीकार कर ली और मीरपुर के अमीर ने तत्काल हार नहीं मानी। उसने संघर्ष जारी रखा परंतु हार कर सिंध छोड़कर भाग गया और समस्त सिंध पर अब नेपियर नेपियर के कब्जे में था और अगस्त 1843 में सिंध को अंग्रेजी साम्राज्य में शामिल कर लिया गया और सिंध के अमीरों को निष्कासित कर दिया गया और नेपियर सिंध का प्रशासक बहाल किया गया। तो ये भी जान लीजिए आप लोग। फिर आप देखते हैं कि आंग्ल अवध संबंध रहता है, यानी कि आपने देखा होगा कि आपके आस पड़ोस में भी इस तरह के कई लोग मिल जाते हैं जिन्हें लड़ने का बहाना चाहिए होता है, वो किसी भी लड़ाई के जड़ में बैठे रहते हैं।
इसी तरह अंग्रेजों का हाल था। अब आप देखिए अवध को देख लीजिए, बड़ी मित्रता हुआ करती थी इनसे, लेकिन यहाँ भी उन्हें कमियां दिखाने लगी और अवध को भी अपने अंडर में ले लिया। अवध के राज्य ने बंगाल के समान तत्कालिक राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और इसे भी अंग्रेजों का कोप भाजन बनना पड़ा और अंततः अवध का राज्य भी अंग्रेजी साम्राज्य का शिकार हो गया। अवध के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक सादत खां था, इस नाम को भी याद रखें। नवाब सफदर जंग के समय में अवध की शक्ति और प्रतिष्ठा में अधिक वृद्धि हुई और वह उत्तरी भारत की एक प्रमुख शक्ति के रूप में उभरा। अवध के नवाब नवाब और अंग्रेजों के संघर्ष की शुरुआत बक्सर के युद्ध के साथ हुई। अंग्रेजों से पराजित होकर मीर कासिम ने अवध के नवाब शुजाउद्दौला के दरबार में शरण ली और उसकी सहायता की मांग की और संभवतः अवध का नवाब भी बंगाल में अंग्रेजों के बढ़ते प्रभुत्व से चिंतित था। उसने मीर कासिम की सहायता की, परंतु बक्सर के युद्ध में मीर कासिम और मुगल सम्राट के साथ ही शुजाउद्दौला को भी पराजित होना पड़ा, हार का मुंह देखना पड़ा। और 16 अगस्त 1765 को नवाब शुजाउद्दौला के साथ क्लाइव ने इलाहाबाद की संधि की। इस इलाहाबाद की संधि को भी याद रखिएगा। और इस संधि के साथ द्वारा नवाब ने से नवाब से नवाब ने इलाहाबाद और कारा के जिलों को कंपनी को सौंप दिया और युद्ध की क्षतिपूर्ति के लिए उसने 50 लाख रुपए भी दिए। चुनार का क्षेत्र और बिना चुंगी दिए अवध के में व्यापार करने का अधिकार भी कंपनी को दे दिया। नवाब ने अपनी रक्षा के लिए कंपनी की सहायता लेने का आश्वासन भी दिया और अवध अब अंग्रेजी प्रभाव में आ गया और कंपनी का आश्रित बन गया, कंपनी पर आश्रय आश्रित हो गया ये। और क्लाइव ने अवध के नवाब से कारा और इलाहाबाद के किले को लेकर लेकर मुगल सम्राट को इस उद्देश्य से दिया कि वह अंग्रेजों का मित्र रहेगा, परंतु उसने उसके मराठों के संरक्षण में चले जाने से अवध के साथ नए सिरे से संधि करनी पड़ी। बनारस की संधि 1773 में हुई और हेस्टिंग्स ने 50 लाख रुपए के बदले इन जिलों को पुनः अवध के नवाब को लौटा दिया। नवाब शुजाउद्दौला की मृत्यु के पश्चात जनवरी 1775 में कंपनी ने नए नवाब आसफुद्दौला के साथ फैजाबाद की संधि की और अवध को अंग्रेजी सेना के खर्च के लिए भी पहले से अधिक रकम देनी पड़ी। इस संधि ने अवध के नवाब की आर्थिक स्थिति अत्यंत ही दुर्बल कर दी और कंपनी का नवाब पर प्रभाव बढ़ा। आप एक तरह से सोचिए कि अब इनके पास हमारे जो भी शासक थे इनके पास ऑप्शन भी नहीं बचता था कोई। अब आप सोचिए कि अगर उस समय एक होकर इन्होंने लड़ा होता सबने तो कभी का अंग्रेजों को क्या सबको खदेड़ दिया होता, लेकिन ये आपस में इनकी गुटबाजी चलती रहती थी। मृत नवाब शुजाउद्दौला की बेगम के पास अपार संपत्ति थी और आसफुद्दौला पर कंपनी की बहुत अधिक रकम बाकी थी और हेस्टिंग्स ने उसे धन देने पर मजबूर किया। नवाब ने हेस्टिंग्स की अनुमति मांगी कि वह बेगमों से धन वसूल कर कंपनी को दे सके और हेस्टिंग्स ने इसकी अनुमति दे दी। अंग्रेजी सेना की सहायता से नवाब ने बेगमों से जबरदस्ती करीब 150 लाख रुपया वसूला और अपना गहन ऋण चुकाया। और हेस्टिंग्स का यह काम सर्वथा अनुचित था और हेस्टिंग्स की नीतियों के फलस्वरूप अवध पर कंपनी का अब सीधा नियंत्रण कायम हो गया। और कॉर्नवालिस के भारत आगमन के समय अब अवध पर कंपनी का पूरा नियंत्रण कायम हो चुका था।
और अवध की प्रशासनिक व्यवस्था ढीली पड़ चुकी थी और सर्वत्र भ्रष्टाचार का बोलबाला था। अवध की आर्थिक स्थिति अत्यंत ही खराब हो चुकी थी और इसके बावजूद कंपनी के लिए अवध का सामूहिक महत्व ज़्यादा, बहुत ज़्यादा था। कॉर्नवालिस ने सेना के खर्च के लिए दी जाने वाली रकम को चौहत्तर लाख से घटाकर पचास लाख रुपए नियमित रूप से कर अदा करने के आश्वासन पर कर दिया और उसने राज्य के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करने का भी आश्वासन दिया। कॉर्नवालिस के प्रयासों के बावजूद अवध की स्थिति में कोई अंतर नहीं आया और सर जॉन शोर के समय में अवध और कंपनी के संबंध कटुतापूर्ण हो गए और वेलेजली साम्राज्यवादी प्रवृत्ति का गवर्नर जनरल था। अवध की आंतरिक दुर्बलता का लाभ उठाकर उसने अवध पर भी सहायक संधि जबरदस्ती थोप दी। इसके अनुसार रोहिलखंड और द्वाब पर कंपनी का अधिकार हो गया और नवाब की सेना घटाकर कंपनी की सेना बढ़ा दी गई। नवाब की बाह्य नीति पर कंपनी का नियंत्रण कायम हो गया और वेलेजली की नीतियों के परिणाम स्वरूप अवध पर अब पूर्णतः कंपनी के नियंत्रण में आ जाता है। और वेलेजली का यह कार्य नैतिक दृष्टिकोण से अनुचित था और इससे कंपनी को लाभ होता है। और 1848 में लॉर्ड डलहौजी गवर्नर जनरल बनकर आता है। उसने हड़प की नीति का सहारा लेकर अवध को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया। और उस समय अवध का नवाब नवाब कौन था? वाजिद अली। इस नाम को भी याद रखिएगा, वाजिद अली। डलहौजी ने डलहौजी ने अवध का पर कुशासन और भ्रष्टाचार का आरोप लगाया। उसने अठारह सौ उनचास में कर्नल स्लीमैन को अवध के शासक की जांच करने के लिए भेजा और उसने अवध के विलय का विरोध किया और अठारह सौ चौवन में स्लीगन की जगह आउट्रम को अवध का रेजी, रेजिडेंट बनाया। उसने डलहौजी को इच्छा अनुसार रिपोर्ट दी और तेरह फरवरी अठारह सौ छप्पन को अवध अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया और इस प्रकार अंततः अवध भी अंग्रेजी साम्राज्य का शिकार बन गया। साम दंड दंड भेद, आप लोग कहते हैं ना कि सब राजनीति में चलता रहता है, तो इनने भी वही अपनाया। अब आप देखिए कि एक ऐसे अधिकारी की नियुक्ति करते हैं कि जाइए वहाँ आप लोग को शासन और भ्रष्टाचार के मामले की एक तरह से जांच करिए, वो कहता है कि ऐसा कुछ नहीं है, तो आप देखते हैं कि उसकी जगह दूसरे अधिकारी को भेजते हैं जो उनके हिसाब से, अंग्रेजों के हिसाब से रिपोर्ट तैयार करे। तो आप समझ सकते हैं यही हाल रहता है। अभी आप देखिए हमारे राज्यों में देख लीजिए, कहते हैं कि राज्यपाल, लेकिन आपने देखा होगा कि इस केंद्र में जिसकी सरकार रहती है वो अपने हिसाब से राज्यपालों की नियुक्ति करता है, और आपने देखा अगर राज्यपाल उसके हिसाब से काम नहीं करता है तो उसे हटा दिया जाता है तुरंत। तो यही हाल उनका भी रहा होगा, अंग्रेजों के समय भी यही हाल रहा। चलिए अब हम लोग बात करते हैं बर्मा और अफगानिस्तान के साथ ब्रिटिश के किस तरह से संबंध रहे हैं। जो आप लोग म्यांमार देखते हैं ना, इससे पहले बर्मा के नाम से भी जानते थे, और आज भी कई जगह आप देखते हैं कि बर्मा ही आप लोगों को देख, देखने को मिलेगा।
तो आप देखेंगे अठारह सौ सत्तावन में प्लासी की विजय ने बंगाल की बागडोर कंपनी के हाथों में सौंप दी, जहां से ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार तीव्रता से होने लगा और इससे साम्राज्य विस्तार की भूख जागृत हुई और तथा 19वीं शताब्दी के प्रथम दो दशकों तक भारत का अधिकतर भाग ब्रिटिश नियंत्रण में आ जाता है, ब्रिटिश के कंट्रोल में आ जाता है। तो अब तक ब्रिटिश शक्ति जहां तक पहुंच चुकी थी उसकी पश्चिमी और पूर्वी सीमाओं के पार भी ऐसी शक्तियां विद्यमान थी जिन पर विजय अथवा नियंत्रण नवोदित ब्रिटिश शक्ति के लिए अत्यंत जरूरी, अत्यंत आवश्यक था। और देश की पश्चिमी और पूर्वी सीमाओं पर बिना प्रभावकारी नियंत्रण रखे भारतीय भारतीय समाज की स्थिरता को ब्रिटिश कंपनी खतरे में समझने लगी और सिखों और सिंधियों तथा उत्तर पश्चिम सीमा की पठान और बलूच जातियों एवं खैबर दर्रे के पास अफगानों से तथा ब्रह्मपुत्र की पूर्वी में पूर्व में बर्मियों और असमियों के साथ अंग्रेजों के संघर्ष द्वारा यह सिद्ध हो गया कि कंपनी की राज विलय की नीति और नवीन राजनीतिक सत्ता की अभिवृद्धि से ने इसके विरुद्ध असंतोष की भावना बलवती कर दी है। और 19वीं सदी में कंपनी की विदेश नीति को एक नवीन गति भी मिली। और अब तक कंपनी की बाह्य नीति भारत में फ्रांसीसी योजनाओं तथा महत्वाकांक्षाओं से प्रभावित हुई और फ्रांसीसी संकट नेपोलियन के पतन के साथ ही समाप्त हो गया और अब फ्रांस की जगह रूस ने ले ली और मध्य एशिया में रूस का विस्तार तथा पूर्व में इस उसके विविध महत्वाकांक्षा पूर्ण साहसिक काम वाटरलू के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी की विदेश नीति को प्रभावित करने का वाले प्रमुख प्रमुख तत्व सिद्ध हुए और रूस और इंग्लैंड ने में गंभीर साम्राज्यवादी प्रतिस्पर्धा चल पड़ी और 19वीं सदी में साम्राज्यवाद साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद का काल था। और जब किसी भी देश की शक्ति व महानता उसके उपनिवेशों की संख्या से समझी जाती थी और इंग्लैंड में यह काल पामर्स्टन व डिजरेली जैसे साम्राज्यवादी राजनीतिज्ञों का था, जो उपनिवेश को देश के गौरव का प्रतीक, क्या गौरव का प्रतीक समझते थे। अगर इसमें बर्मा के साथ संबंध देखें तो 19वीं शताब्दी के आरंभ में कंपनी अधिराज्य की पूर्वी सीमा रेखा चटगांव से लेकर उत्तर में पहाड़ियों तक तक और बंगाल की खाड़ी के पूर्व में 100 मील तक चली गई और इस रेखा के पूर्व में स्थित असम प्रदेश में कुछ रियासतें स्वाधीन थी तथा कुछ अर्ध स्वाधीन। बंगाल और असम के बीच कोई प्राकृतिक सीमा रेखा कोई नहीं थी और कंपनी की पूर्वी सीमा अत्यंत अनिर्धारित और अस्थिर थी। असम के पूर्व में बर्मा का भी राष्ट्र था और उसके बाद आप देखेंगे तो बर्मा का राष्ट्र था। और सत्रहवीं सदी में अंग्रेजों का बर्मा से व्यापार था, यानी कि व्यापार चलता रहता था, ट्रेड, किंतु यह बहुत ही कम मात्रा में था। अठारहवीं सदी में भी इस व्यापार में कुछ प्रगति ना हुई और ना हुई और केवल चार अंग्रेज आवा तक पहुंचे पहुंचने में सफल हुए। अठारहवीं सदी के उत्तरार्ध में चटगांव के दक्षिण में स्थित आराकान, पेगू तथा तानासरिन पर एक तिब्बती चीनी नस्ल का अधिकार स्थापित हो गया और 1750 में ओमपेयर नामक एक बर्मी सरदार ने इरावदी के डेल्टा में तेलंगों से पेगू प्रांत जीतकर वहां एक शक्तिशाली मजबूत राजतंत्र की स्थापना की। 1813 में उन्होंने सुरमा घाटी सुरमा घाटी की समीप मणिपुर को भी जीत लिया और कंपनी की कोई सुस्पष्ट एवं सुनिर्धारित रेखा, सीमा रेखा के अभाव ने विस्तार करती हुई बर्मी सेना ने अंग्रेजों का संघर्ष निश्चित कर दिया। और आरंभ में आप देखेंगे बर्मा में दूत भेजकर भेजकर युद्ध व झगड़े की परिस्थिति को रोकने की चेष्टा की गई, किंतु बर्मा में दूतों के साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया गया। और आगे चलते हैं बर्मा और अंग्रेजों के बीच युद्ध का कारण ये देखने लगता है। अब आप सोचिए कि क्लियर सीमा ना हो तो वो विवाद हमेशा बना रहता है। अब देखिए हमारे बीच और पाकिस्तान के बीच चला रहता है, वो पाकिस्तान आप देखिए उस सीमा को मानता ही नहीं है। चाइना भी मैकमोहन सीमा को कहाँ मानता है, रेखा को। बर्मी बर्मी सेनाओं द्वारा अधिकृत प्रदेशों से भागे लोगों ने अंग्रेजी सीमांत में शरण ली और कभी-कभी वहां से वह विजित प्रदेशों पर पित्ती प्रतिशोधात्मक आक्रमण भी करने लगे। कर बर्मियों ने कंपनी से इन शरणार्थियों को वापस मांगा, किंतु पराजित लोगों के प्रति उनके अमानवीय व्यवहार को देखकर भगोड़ों को लौटाने में चटगांव के अधिकार अधिकारी झिझकने लगे और इस अस्वीकृति ने पारस्परिक संबंधों को और बिगाड़ दिया और बुरी स्थिति में ला दिया। और 1817 में बर्मी सेनाएं चटगांव की सीमांत पर उपद्रव करने लगीं और अगले वर्ष एक पत्र द्वारा बर्मी सरकार ने चटगांव, ढाका और मुर्शिदाबाद एवं कासे बाजार पर अधिकार घोषित कर दिया, क्योंकि मध्यकाल में प्रदेश अराकान के राजा को कर देते थे। और गवर्नर जनरल हेस्टिंग ने बर्मियों से ना उलझना ही से श्रेयस्कर समझा और पत्र को इस टिप्पणी के साथ बर्मी राजा को लौटा दिया कि शायद वह एक जाली पत्र था। और अभी तक निर्विघ्न सफलता के कारण बर्मा स्वयं को अपराजय समझ रहा था और अठारह सौ बयासी में उसने असम पर अधिकार कर लिया और कंपनी अधिराज्य के उत्तर पूर्वी सीमांत का अतिक्रमण करने लगा। अठारह सौ तेईस में तेईस में उसने कंपनी से एक छोटा सा द्वीप सहपुरी चटगांव से परे ले लिया। उस द्वीप ने से ब्रिटिश चौकियों को दूध पतली भागा भगा दिया और तथा बंगाल पर हमला करने की तैयारी करने लगा। अंग्रेजों के लिए इसे बर्दाश्त करना बहुत कठिन था और 24 अगस्त 1824 को गवर्नर जनरल लॉर्ड एम्सहर्स्ट ने युद्ध की घोषणा कर दी। और आप देखेंगे प्रथम बर्मी युद्ध होता है 1824 से 26 तक चलता है और इस कारण बर्मी राज्य की सीमाओं का ब्रिटिश भारतीय राज्य के आसपास तक फैला जाना और दक्षिण भारत के चटगांव क्षेत्र पर भी बर्मी अधिकार का खतरा उत्पन्न हो जाना। और प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध प्रथम अंग्रेजों का और जो बर्मा का युद्ध था, पूर्व में घटित अनेक घटनाओं का मिलाजुला परिणाम था, जैसे बर्मा द्वारा मणिपुर, आसाम, आसाम के हिंदू राज्य अहोम तथा साहेबुरी द्वीप पर अधिकार करना, अंग्रेजों द्वारा चटगांव में अराकान के भगोड़े अपराधियों को शरण देखा एवं कचार पर ब्रिटिश नियंत्रण। लॉर्ड एम हर्ट की सरकार ने जिसने युद्ध घोषित किया था, आरंभ में युद्ध के संचालन में पूर्ण पूर्ण अयोग्यता का प्रदर्शन किया और उदय बर्मा बर्मी सेनापति बंदुल ने युद्ध के संचालन में बड़ी योग्यता का परिचय दिया। ब्रिटिश भारतीय सेना ने बर्मी सेना को आराम आसाम से मारकर भगा दिया और रंगून अब यांगून जैसे पर चढ़ाई करके उस पर भी कब्जा कर लिया। 1825 में अंग्रेजों ने निचले बर्मा की राजधानी प्रोम पर अधिकार कर लिया और आंग्ल बर्मा युद्ध दोनों ही पक्षों के लिए विनाशकारी सिद्ध हुआ और दोनों ही पक्षों के मध्य यान यांडोफ की संधि हुई और युद्ध इसके साथ समाप्त हो गया। यांडोफ की संधि के द्वारा मणिपुर को स्वतंत्र राज्य बना दी मान लिया गया। अंग्रेजों को हर्जाने के रूप में एक करोड़ रुपए तथा अराकान तथा तैना सरिम के क्षेत्र प्राप्त हुए। तो आप देखिए कि अंग्रेज जब जीतते हैं तो उन्हें फायदा ही होगा जब संधि करेंगे वो तो। फिर आपका द्वितीय बर्मी युद्ध होता है। यंदूप यंदूप या एंडूप की संधि के आधार पर राजनीतिक एवं व्यापारिक मांगों के फलस्वरूप अठारह सौ बावन में द्वितीय बर्मा युद्ध छिड़ गया और लॉर्ड डलहौजी ने उस समय गवर, समय गवर्नर जनरल था और बर्मा के शासक पर संधि की सभी शर्तों पूरी करने के लिए जोर डाला गया और बर्मी शासक का कथन था कि अंग्रेज संधि की शर्तों से कहीं अधिक मांग रहे हैं और अपनी मांगों को एक निर्धारित तारीख तक पूरा कराने के लिए लॉर्ड डलहौजी ने कामोडोर लैम्बर्ट के नेतृत्व में एक जहाजी बेड़ा रंगून भेजा और ब्रिटिश नौसेना के अधिकारी की तुनुक मिजाजी के कारण ब्रिटिश फ्रिगेट और एक बर्मी जहाज के बीच गोलाबार गोलाबारी हो गई और अंग्रेजों ने रंगून इरावती के उत्तर पश्चिम में स्थित बेसिन प्रोम तथा पेगू पर अधिकार कर लिया और बर्मा में आंतरिक कला कलह की वजह से वहां का शासक युद्ध करने की स्थिति में नहीं था और साथ ही डलहौजी भी युद्ध को लंबा खींचना नहीं चाहता था और बिना किसी संधि के ही युद्ध समाप्ति की घोषणा कर दी गई। फिर आप देखेंगे तृतीय बर्मा युद्ध भी होता है, तृतीय बर्मी युद्ध ये आपका अठारह सौ पचासी में होता है। उस समय थिबा ऊपरी बर्मा का राजा था और मांडले उसकी राजधानी थी। लॉर्ड डफरिन भारत का गवर्नर जनरल था। इस समय बर्मी शासक जबरदस्ती दक्षिण दक्षिणी बर्मा छीन लिए जाने से दुखी था या कुपित था और मांडले स्थित ब्रिटिश रेजिमेंट तथा अधिकारियों को उन मध्ययुगीन शिष्टाचारों को पूरा करने में झुंझलाहट होती थी तो जो उन्हें थिबा से मुलाकात के समय करनी पड़ी थी। अठारह सौ बावन में कि पराजय से पूरी तरह चिढ़े हुए थिबा ने फ्रांसीसियों का समर्थन और सहयोग प्राप्त करने का प्रयास शुरू कर दिया और फ्रांस पहले से ही ऊपरी बर्मा में अपना प्रभाव स्थापित करने को उत्सुक था। अंग्रेज बर्मा एवं फ्रांस के मध्य संबंधों में बढ़ रही घनिष्ठता से आशंकित हो उठे और आप देखेंगे तथा बर्मा बर्मा पर अधिकार कर फ्रांस के प्रभाव को समाप्त करने के लिए प्रयत्न प्रयत्नशील हो उठे। और तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध एक अन्य कारण ऊपरी बर्मा में अंग्रेज व्यापारियों की बढ़ती दिलचस्पी थी, जिसे वह चाहते थे कि भारत स्थित ब्रिटिश सरकार अपने आधिपत्य में कर लें। ऐसी ही पृष्ठभूमि में एक ब्रिटिश व्यापारिक कंपनी बम्बई बर्मा व्यापारिक कंपनी के मामले में बर्मा शासक द्वारा की गई पक्षतापूर्ण कार्यवाही ने युद्ध आरंभ करवा दिया और ब्रिटिश सेना ने मांडले पर अधिकार कर लिया और बर्मा के शासक ने आप देखेंगे आत्मसमर्पण कर दिया और बर्मा को ब्रिटिश भारतीय साम्राज्य में मिला लिया गया। फिर आप देखते हैं कि अफगानिस्तान के इनका युद्ध होता है तो पहले अफगान अफगानिस्तान के साथ इनके संबंध किस तरह से रहे। मध्यकाल में अफगानिस्तान मुगल व फारस के सफावी साम्राज्यों का अंग था और इसकी स्वतंत्रता की स्थापना इन दोनों साम्राज्यों के पतन से सुलभ हो सकी, लेकिन इसकी सामाजिक एवं भौगोलिक स्थिति इसकी एकता में बाधा बन गई और ऊंची ऊंची पर्वत श्रेणियां और रेगिस्तान के इलाकों ने इसे लगभग चार प्रमुख क्षेत्रों में विभाजित कर दिया। उत्तर में बल्ख अथवा अफगान तुर्की तुर्किस्तान का इलाका है, इसे अहमद शाह ने जीता था और हिंदू कुश की पर्वत श्रेणियों ने इसे शेष भागों से अलग कर दिया। पश्चिम व मध्य एशिया से भारत की ओर आने वाली मुख्य स्थल व्यापारिक मार्ग अफगानिस्तान से होकर निक, निकलते थे और सदियों से राहदारी के रूप में इसका प्रयोग भी होता रहा है। परिणाम स्वरूप इससे इसमें विभिन्न कबीले अवश्य थे। ये कबीले अफगानिस्तान की राजनीतिक एकता व स्थिरता में बाधा बन गए थे और इस विविधता के कारण यूरोपीय यू, यूरोपीय साम्राज्यवादी राष्ट्र इंग्लैंड व रूस अफगानिस्तान को एक राष्ट्र न समझकर केवल असभ्य जन समूहों का क्षेत्र मानकर इसके भाग व स्थिति के निर्णय के लिए आपस में सौदेबाजी करते रहे। और अफगानिस्तान की राजनीतिक स्थिति काफ़ी समय से अराजकतापूर्ण थी। कोई भी शासक इन क्षेत्रों के ऊपर पूर्ण रूप से नियंत्रण व शासन करने में सफल नहीं हो पाता था। गृह युद्ध में भी ये छिटक कर अलग हो जाते थे और उत्तर व पश्चिम से अफगानिस्तान पर आक्रमण का भय सदैव बना रहता था और फारस की हैरात पर सदा दृष्टि रही। फारस की हैरात पर सदा दृष्टि भी रही। सत्रह सौ इकसठ में मराठा अफगान संघर्ष में अंग्रेजों के एक शक्तिशाली प्रतिद्वंदी का का जहां काफी पतन हुआ, वहां अंग्रेजों के लिए अफगानों ने से टकराव की स्थिति उपस्थित हो गई, उत्पन्न हो गई। सत्रह सौ तिरानवे में काबुल की योग्य और महत्वाकांक्षी शासक जामा शाह की गिद्ध दृष्टि, आप समझ रहे हैं गिद्ध की किस तरह से दृष्टि रहती है, पुनः भारत पर बढ़ी और वह सत्रह सौ अंठानवे में लाहौर तक बढ़ गया और भारत के असंतुष्ट नवाब व शासक कंपनी के विरुद्ध षड्यंत्र में उसका सहयोग प्राप्त करने को उत्सुक हो गए उठे और जहां जामा शाह के बाद के भारत पर आक्रमण की संभावना ने सर जॉन शोर और लॉर्ड वेलेजली को चिंतित और अत्यंत सतर्क रखा और अंग्रेजों ने अपने प्रतिमंडल प्रतिनिधि मंडल फारस भेजकर वहां से अफगानिस्तान पर दबाव डाला, जिससे वहां जामा शाह को पेशावर छोड़ना पड़ा और अपने राष्ट्र में उसे सदोजाई तथा बरकजाई अमीरों के बीच कलह का सामना भी करना पड़ा। वह भागकर भारत आ गया और वहां ब्रिटिश सरकार का पेंशन भोगी बन गया। फिर आप देखेंगे फारस की, फारस का शाह, जिसे अपने राज्य के उत्तर का भा, कुछ भाग रूसियों को अर्पित करना पड़ा और दक्षिण पूर्व में अफगानिस्तान की ओर से और राज्य विस्तार का क्षतिपूर्ति भी करना चाहता था। 1826 में दोस्त मोहम्मद काबुल का शासक बना और लेकिन हेरात उसके कब्जे से अलग रहा, उसके कब्जे से बाहर रहा। अशांति के काल में अहमद शाह दुर्रानी के एक पोते शाह शुजा ने कुछ समय के लिए 1803 से 1809 काबुल पर अधिकार कर लिया था, किंतु असफल हो, हो उसने भारत में शरण ली और ब्रिटिश पेंशन स्वीकार कर ली। 1833 में शाह शुजा ने रणजीत सिंह को उसकी सहायता से अपना खोया सिंहासन प्राप्त करने का प्रयास किया और रणजीत सिंह ने आप देखेंगे कि अवसर का लाभ उठाकर दोस्त मोहम्मद के भाई सुल्तान मोहम्मद खां का समर्थन प्राप्त कर पेशावर पर आधिपत्य कर लिया और अफगान गवर्नर को नियुक्त करने के लिए विवश कर दिया और इस समय पंजाब के शासक की शक्ति उच्चतम शिखर पर थी और अंग्रेज यह जानते हुए रणजीत सिंह के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रखना ही उचित समझते थे। और आप देखेंगे लॉर्ड ऑकलैंड के काल में नीति में परिवर्तन आया तथा प्रथम अफगान युद्ध को लाने में यूरोपीय राजनीतिक परिस्थिति उत्तरदायी थी। पंद्रहवीं व सोलहवीं शताब्दियों का शक्तिशाली मध्य एशिया का तुर्की साम्राज्य उन्नीसवीं सदी में निरंतर विघटन व पतन की ओर अग्रसर हो रहा था और इस विनष्ट होते साम्राज्य ने यूरोप में न केवल शक्ति संतुलन की समस्या पैदा कर दी और यूरोप की शक्तियां लोलुप दृष्टि से इस साम्राज्य के भागों पर अधिकार करने की चेष्टा करने लगी। रूस इस साम्राज्य के उत्तर में था और उस समय अपनी नौसैनिक शक्ति के विकास के लिए गर्म पानी का बंदरगाह खोज रहा था। तुर्की के पतन ने उसे इस ओर आकृष्ट किया रूस को। डार्डेनेल्स व बास बास्फोरस की खाड़ियों पर अधिकार प्राप्त कर वह आसानी से अपने जंगी बेड़ों को भूमध्य सागर में ले जा सकता था। रूस की यूरोप तथा एशिया में बढ़ती हुई शक्ति से इंग्लैंड की औपनिवेशिक विस्तार नीति के लिए गंभीर समस्या उत्पन्न कर दी। इंग्लैंड तुर्की की अखंडता बनाए रखना चाहता था। कौन? इंग्लैंड। अमेरिका की स्वतंत्रता के पश्चात भारत के उपनिवेश का महत्व बढ़ गया और पूर्व की ओर थल का थल व जल मार्ग में किसी प्रकार के विरोध को अंग्रेज भारतीय साम्राज्य के लिए खतरा समझने लगे और इस प्रकार अत्यधिक सामरिक महत्व के कारण व्यापारिक, राजनीतिक और दृष्टिकोण से अफगानिस्तान का विशिष्ट महत्व हो गया। और नेपोलियन के मिस्र व फारस के रास्ते भारत पर आक्रमण की योजना सत्रह सौ अंठानवे से 1807 के बाद के बीच इंग्लैंड के लिए पूर्वी समस्या भारत की सुरक्षा से संबंधित हो गई। और आप लोग map देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा अफगानिस्तान एक ऐसी स्थिति, ऐसी अवस्थिति है उसकी, तो वहाँ अगर बैठ जाएं तो आप पूरे एशिया पर एक तरह से निगाहें रख सकते हैं और यूरोप तक आप लोग कनेक्टिविटी बना सकते हैं। और आप देखेंगे आसानी से आप लोग अफ्रीका महाद्वीप में भी जा सकते हैं। दोस्त मोहम्मद के रूस की ओर झुकाव ने लॉर्ड मेलबॉर्न के ह्यूंग मंत्रिमंडल को विशेष गहराई से सोचने के लिए मजबूर किया। और आप देखेंगे कि रूस द्वारा शाह को हेरात पर घेरा डालने के लिए उकसाने के कारण रूस के प्रति अंग्रेजों का विद्रोह और बढ़ गया। और क्योंकि तत्कालीन अंग्रेज राजनीतिज्ञ हेरात को ब्रिटिश भारतीय साम्राज्य के हितों की दृष्टि से सामरिक महत्व का स्थान समझते थे। 1836 में कप्तान अलेक्जेंडर वर्न्स को वाणिज्यिक अभियान के बहाने काबुल भेजा गया और दोस्त मोहम्मद रूसियों की मित्रता की अपेक्षा अंग्रेजों की मित्रता को अधिक श्रेयस्कर समझता था। और वंश के काबुल पहुंचने के दो महीने बाद आप देखेंगे कि क्या देखेंगे, फारस में हेरात का घेरा डाल दिया। अफगानिस्तान की सेना अंग्रेज अफसल आफसल पोंटिगर सहित जो उस समय वहां यात्रा पर था, वीरता से लड़ी और उसकी प्रतिरक्षा की। 1838 में हेरात का घेरा शाह ने उठा लिया और लॉर्ड ऑकलैंड के दो सचिव विलियम मैकनाटन और एवं जॉन कॉल्विन थे और जिनका उस पर काफ़ी प्रभाव भी था। उन्होंने युद्ध के वातावरण को भड़काना शुरू किया। शिमला घोषणा पत्र द्वारा दोस्त मोहम्मद पर अनुचित व्यवहार का दोष लगाया गया और जून 1838 में शाह शुजा रंजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच त्रिकोट संधि हुई और रंजीत सिंह की सहायता से काबुल के अमीर को हटा शाह शुजा आप देखेंगे को सिंहासन पर बैठाने का निर्णय किया गया। और फिर आप देखेंगे मैक नाटन को संधि के लिए लाहौर भेजा गया और मूल योजना के अनुसार अंग्रेजों की अनुसार अंग्रेजों को केवल शिकारपुर केवल शिकारपुर में ही अपनी शक्ति का प्रदर्शन करना था। शाह शुजा के समर्थकों और सिखों के बलों पर काबुल को जीता जाना था, किंतु शीघ्र ही यह स्पष्ट हो गया कि अंग्रेजों के सक्रिय भाग लिए बिना काबुल में प्रवेश असंभव था और अफगानिस्तान पर अंग्रेजी सेना द्वारा आक्रमण करने का निर्णय लिया गया। अंग्रेजी सेना सिंध के अमीरों से की गई 1838 की संधि का उल्लंघन करती सिंध से होकर गुजरी और क्षेत्र की दुर्गमता तथा रसद की कमी से काफ़ी कठिनाई हुई और शीघ्र ही कंधार और गजनी पर अधिकार कर लिया। और आप देखेंगे दो, दोस्त मोहम्मद काबुल से भाग गया और शाह शुजा को अगस्त अठारह में वहां सिंहासन पर बैठा दिया गया। प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध ये अठारह सौ उनतालीस से 1842, ये प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध जिसे प्रथम अफगान युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, अठारह सौ उनतालीस से 1842 के बीच अफगानिस्तान में अंग्रेजों और अफगानिस्तान अफगानिस्तान के सैनिकों के बीच लड़ा गया था और इसकी प्रमुख वजह थी अंग्रेजों के रूसी साम्राज्य विस्तार की नीति से डर। आरंभिक जीत के बाद अंग्रेजों को भारी क्षति हुई और बाद में सामग्री और सैनिक के प्रवेश के बाद जीत तो गए पर टिक नहीं सके और अफगानिस्तान में सोवियतों की बढ़ती उपस्थिति अंग्रेजों की चिंता का कारण बन रही थी, क्योंकि वे इसके पड़ोसी देश भारत पर राज कर रहे थे। अंग्रेजों ने अलेक्जेंडर वंश नामक एक जासूस को अफगानिस्तान की स्थिति, वहां की सैन्य सूचनाओं को इकट्ठा करने करने सन 1831 में काबुल भेजा।
फिर आप देखेंगे वंश ने वंश ने एक बार एक साल के दौरान में कई महत्वपूर्ण भौगोलिक और सामरिक जानकारियाँ इकट्ठा की और उसने वहाँ रूसी गुप्तचरों के बारे में भी रूसी गुप्तचरों के बारे में भी जिक्र किया और जिससे ब्रिटिश शासन को एक नई जानकारी मिली। और पश्चिमी अफगानिस्तान में हुए एक ईरानी आक्रमण ने हेरात ईरानी साम्राज्य का फिर से हिस्सा बन गया और पूर्व में पेशावर पर रणजीत सिंह के सिख साम्राज्य का अधिकार हो गया। और इस स्थिति में अफगानिस्तान अमीर दोस्त मोहम्मद खान ने ब्रिटिश साम्राज्य से मदद मांगी और उन्होंने सहायता ना दी। और इसके बाद गुप्तचरों और दूतों के काबुल में होने से अंग्रेजों को डर हो गया कि वहाँ कहीं रूसी मध्य एशिया के रास्ते अफगानिस्तान में दाखिल हो गए हों हो गए तो उनके भारतीय साम्राज्य बनाने के अपने सपने में रूसी आक्रमण का डर शामिल हो जाएगा। और इसकी वजह से आप देखेंगे कि उन्होंने अफगानिस्तान पर आक्रमण कर दिया और अंग्रेजों ने 1831 में दक्षिण में क्वेटा से अफगानिस्तान में प्रवेश किया और आरंभ में अंग्रेजों ने कंधार, गजनी तथा काबुल जैसे शहरों पर अधिकार कर लिया। वहां पर अंग्रेजों ने अफगानिस्तान अफगान गद्दी के पूर्व दावेदार शाह शुजा को अमीर घोषित कर दिया और अब तक कश्मीर और पंजाब में छुपता रहा था जो। और 1841 में अफगानी लोगों ने काबुल में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह कर दिया और उन्होंने ब्रिटिश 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 सैनिकों को मारकर उसने उस उनके किले को घेर लिया और 1842 की शुरुआत में अंग्रेजों ने आत्मसमर्पण कर दिया। 1842 में उन्हें सुरक्षित बाहर निकलने का रास्ता दे दिया गया, लेकिन जलालाबाद के अंग्रेजी ठिकाने पर पहुंचने से पहले अफगान आक्रमण से लगभग सभी लोग मर गए और एक व्यक्ति वापस पहुंच सका। इस घटना से ब्रिटिश सेना में डर सा पैदा हो गया और 1842 में ब्रिटिश दोबारा अफगानिस्तान में दाखिल हुए, लेकिन अपनी जीत सुनिश्चित करने के बाद लौट आए। और द्वितीय आंग्ल अफगानी युद्ध की बात करें तो आप देखेंगे कि जब ये 1778 से लेकर 1780 की बात है और के बीच अफगानिस्तान में ब्रिटेन द्वारा लड़ा गया ये दूसरा युद्ध था। 1841 में हुई संधि और उसके बाद ब्रिटिश तथा भारतीय सैनिकों के केवल के कत्ल का बदला लेने और रूस द्वारा अफगानिस्तान में पहुंच बढ़ाने की स्पर्धा में से में ये आक्रमण अफगानिस्तान में तीन स्थानों से किया गया। युद्ध में तो ब्रिटिश भारतीय सेना का जीत हुई, पर अपना लक्ष्य पूरा करने के बाद सैनिक भारत लौट आए और अपने गुप्तचरों द्वारा अफगानिस्तान की जानकारी ब्रिटिश आक्रमण के डर को दूर करने दूर करने के लिए आप देखेंगे कि दूर करने के लिए रूस ने अपना एक प्रतिनिधि मंडल अफगानिस्तान भेजा, जिसे वहां के अमीर शेर अली खान ने रोकने की कोशिश की पर असफल हो जाता है। ब्रिटेन रूस के इस प्रसार को अपने उपनिवेश भारत की तरफ रूस के बढ़ते कदम की तरह देखने लगा। उसने भी अफगानिस्तान में अपना स्थानीय दूत नियुक्त करने का प्रस्ताव भेजा, जिसे शेर अली खान ने निरस्त कर दिया और माना कर, मना करने के बावजूद आने पर आमदा ब्रिटिश दल को खैबर दर्रे के पूर्व ही रोक दिया गया। इसके बाद ब्रिटेन ने हमले की तैयारी की और आरंभ में ब्रिटिश सेना जीतती गई और लगभग सारे अफगान क्षेत्रों में फैल गई। शेर अली खान ने रूस से मदद की गुहार लगाई और जिसमें वो असफल हो जाता है, जिसके बाद वो उत्तर और पश्चिम की तरफ भारतीय सीमा से दूर मजार ए शरीफ भाग गया, जहां उसकी मौत फरवरी अठारह सौ उन्यासी में हो जाती है। इसके बाद उसके बेटे याकूब खान ने अंग्रेजों से संधि कर की और जिसके तहत ब्रिटेन अफगानिस्तान और में आक्रमण न करने पर सहमत हुआ। धीरे धीरे ब्रिटिश फौज, जिसमें भारतीय टुकड़ियां भी शामिल थीं, वहां से निकलती गईं। पर सितंबर अठारह सौ उन्यासी में एक अफगान विद्रोही दल ने वहां पर अंग्रेजी मिशनों मिशन के सर फेरे केविन गिनरी को मार डाला और जिसकी वजह से ब्रिटेन ने दोबारा ने दोबारा आक्रमण किया और अक्टूबर अठारह सौ उन्यासी में काबुल के दक्षिण में हुए युद्ध में अफगान सेना हार गई और दूसरे आक्रमण में मैवंद को छोड़कर लगभग सभी जगहों पर ब्रिटिश सेना की जीत हुई, पर उनका वहां पर रुकना मुश्किल रहा। अफगान अफगान विदेश नीति पर अपना अधिकार सुनिश्चित करके ब्रिटिश भारत लौट आते हैं। और तृतीय आंग्ल मराठा आंग्ल अफगान युद्ध और तृतीय आंग्ल अफगान युद्ध की परिणति अफगानिस्तान की स्वतंत्रता में हुई। 1917 की रूस की क्रांति के बाद रूस और ब्रिटेन साथ ही नहीं रहे और अफगानों ने ब्रिटिश सेना पर अचानक हमला बोल दिया और हालांकि ब्रिटिशों ने हवाई आक्रमण का सहारा लिया और राजा तक के महल पर बमबारी की और इसे अफगानिस्तान की जनता में भारी रोष उत्पन्न हुआ और अंततः आप देखेंगे 1921 में अफगानिस्तान स्वाधीन हो गया। तो ये रहा, आप देखेंगे कि आपका जो ब्रिटिश भारत की बात करते हैं आप लोग, जो संघर्ष की बात करते हैं, भारत में ब्रिटिश राज्य की स्थापना किस तरह से हुई और आप देखिए आसपास के क्षेत्रों पर किस तरह से ब्रिटिश का अधिकार हुआ। और मुझे लगता है कि एक से दोबारा आप लोग इन टॉपिक को पढ़ा करिए और निकल जाया करिएगा। अगर आपके पास टाइम है तो आप लोग NCERT पुस्तक जरूर पढ़ें, वहाँ से आपका बेस मजबूत होगा। मुझे लगता है कि सब कुछ समझ में भी आएगा। अगली क्लास में हम लोग साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद के बारे में भी बात करेंगे, उस पर भी हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे, ठीक है।